Hello everyone, very good morning to all of you. I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और जैसा आप लोग जानते हैं कि हम DDA JE exam के लिए Surveying सब्जेक्ट रिवाइज कर रहे हैं और आज हमारा ये Surveying सब्जेक्ट का फोर्थ सेशन होने वाला है और बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ऑलरेडी हम लोग अभी तक रिवाइज कर चुके हैं। जैसा आप लोग जानते हैं हमारा लीनियर मेजरमेंट, हमारा compass survey, basic introduction, theodolite, traversing, ये सारे चैप्टर्स हम अच्छे से कवर कर चुके हैं। मैंने आपको थ्योरेटिकल पार्ट भी बताया था और साथ साथ में कुछ एग्जाम्पल भी बताए थे कि इस तरीके के क्वेश्चन इन टॉपिक से एग्जाम में पूछे जाते हैं। और आपको एक छोटा सा काम दिया था कि जो हम लोग आज के आज रिवाइज कर रहे हैं थ्योरी में, आपको उनके बस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अपने एंड से प्रैक्टिस करने हैं। तो आपका ये सब्जेक्ट एक बार, जिसको हम बोलते हैं कि लास्ट मिनट रिवीजन, तो उस तरीके से एक अच्छी तरीके से आप लोगों का ये सब्जेक्ट रिवाइज हो जाएगा। आज के लिए अगर हम लोग टॉपिक की बात करें तो आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ। सबसे पहले तो हम एक आइडिया लेने वाले हैं plane table surveying का। तो plane table survey से किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आज हम ये देखेंगे। इसके अलावा कुछ मिसलेनियस टॉपिक्स जैसे कि आप लोग जानते हैं कर्व्स हमारा एक चैप्टर है जिसमें हम हॉरिजॉन्टल कर्व्स के डिफरेंट कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ते हैं, है ना। तो वहाँ से एक दो नंबर का सवाल आपको मिल सकता है एग्जाम में, तो मैं आपको वो कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स रिवाइज कराने वाली हूँ, कुछ फॉर्मूलाज हम लोग देखने वाले हैं। तो वैसे ही आज देखिए, आज हमारी क्लास आप लोग जानते हैं डीडीए का एग्जाम कब तक होगा। तो डीडीए के लिए उन्होंने अभी एग्ज़ाम डेट तो नहीं बताई थी, लेकिन हाँ ये कहा था कि वो आपका एग्ज़ाम सितंबर और अक्टूबर में कभी भी कंडक्ट करा सकते हैं। तो एग्ज़ाम आपका आ, उन्होंने दो महीने का ये एक मतलब ड्यूरेशन सेट किया था कि इसके बीच में आपका पेपर कभी भी हो सकता है। तो अपना थोड़ा सा तैयारी आप उस अकॉर्डिंग करते रहिए, तभी हम लोग आप लोगों के लिए ये रिवीजन कोर्स लेकर आए। तो ये दो महीने में कभी भी आपका आ, मतलब ये एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक है। अगस्त में भी हो सकता है, पंद्रह के बाद भी हो सकता है, तो ध्यान रखिए। और अक्टूबर में तो वैसे भी आपका ssc JE है तो उसके साथ तो ये क्लैश नहीं करेगा। तो अगस्त में और सितंबर में आपका एग्ज़ाम कभी भी कंडक्ट कराया जा सकता है। चलिए, तो आज का जो हमारा टारगेट रहने वाला है, हम plane table survey देखेंगे। plane table survey के डिफरेंट मेथड्स क्या हैं, तो टॉपिक रहेगा methods of plane table survey, मतलब कैसे हम plane table survey करते हैं। और नेक्स्ट हम लोग जानेंगे कर्व्स के बारे में और उसके डिफरेंट कंपोनेंट्स के बारे में। आज जो हमारी क्लास है, आज जो हमारी क्लास है देखिए ये रहे, इसका टाइम हमने चेंज किया था। आप लोग जानते हैं कि अभी हमारी सुबह आठ से ग्यारह हाईवे इंजीनियरिंग की पेड क्लास चल रही थी, तो अभी इस इलेवन थर्टी ए एम आज क्लास का टाइम रहेगा। और कल मैंने आपको कुछ मिसलेनियस टॉपिक्स करवाने हैं, तो कल की क्लास का टाइम भी साढ़े ग्यारह बजे ही रहेगा।
और कल की क्लास में आप लोगों को मिसलेनियस में जैसे कॉन्टूर्स हो गया, उसकी प्रॉपर्टीज़ हो गई और आपका एरिया एंड वॉल्यूम के कुछ फॉर्मूलाज हैं, तो एरिया एंड वॉल्यूम्स के फॉर्मूलाज, ये सारे टॉपिक्स आपको छोटे छोटे जहाँ से वन वन मार्क के क्वेश्चन आते हैं वो मैं पढ़ाने वाली हूँ। उसके बाद आपका नया सब्जेक्ट स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सिर्फ आज और कल के लिए जो हमारी टाइमिंग है उसमें थोड़ा सा चेंज आया है, जो कि आपकी इलेवन थर्टी से हो रही है, ओके, जो लोग भी पूछ रहे हैं, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। जो उनकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है रामनिवास यादव, तो उन्होंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन में तो अगस्त से सितंबर के बीच में बोला है कि वो एग्ज़ाम कंडक्ट कराएंगे, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ये मेंशन है, ठीक है। चलिए अभी पहले हम लोग थ्योरेटिकल पार्ट रिवाइज कर रहे हैं सीरीज़ में। अगर आप लोगों को नीड हुई तो जब हमारी ये सीरीज़ कंप्लीट हो जाएगी, आपके सारे सब्जेक्ट थ्योरेटिकली रिवाइज हो जाएंगे, तो आपकी नीड के अकॉर्डिंग उसके बाद हम लोग आपको कुछ क्वेश्चंस या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाएंगे जैसा हमें लगता है, और तब तक हमारे एग्जामिनेशन की डेट जो है होपफुली वो भी हम लोगों को मिल गई होगी। तो जब एग्जामिनेशन डेट सामने होगी तो क्वेश्चंस या मैराथन क्लासेस ज़रूर आप लोगों के लिए प्लान की जाएंगी, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग अपना plane table surveying की। जो जो आंसर्स आप लोगों को आते होंगे साथ साथ रिस्पॉन्स कीजिएगा, अच्छे से रिवीजन हो जाएगा आपका इस चैप्टर का। तो अगर हम plane table survey की बात करें तो इसमें कौन क्या क्या आपको इक्विपमेंट्स की साथ साथ में ज़रूरत होती है। तो plane table survey में नाम से पता चल रहा है एक plane table बोर्ड होता है और plane table बोर्ड को हम ट्राइपॉड के ऊपर प्लेस करते हैं और इसी के ऊपर हम लोग एक वाइट कलर की शीट रखेंगे। तो शीट किस लिए रखते हैं मैम? जिस टाइम पर हम किसी सामने ऑब्जेक्ट को देख रहे होते हैं, जैसे ही ऑब्जेक्ट को साइड करते हैं एट द सेम टाइम हम उसको क्या कर सकते हैं, प्लॉट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका plane table survey में जिस टाइम पर हम सामने देखेंगे ऑब्जेक्ट को, सेम टाइम पर हम उसका मैप और प्लान बना सकते हैं। चलिए मुझे plane table survey की एक बार आप कुछ लिमिटेशंस बता दीजिए। आपने इतने सारे सर्वे पढ़े हैं तो कोई एक लिमिटेशन जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, जो आपको लग रहा है कि plane table survey की लिमिटेशन हो सकती है। इसके साथ साथ यहाँ पर कुछ और हमें एक्सेसरीज नज़र आ रही हैं, वो क्या क्या एक्सेसरीज हैं एक बार उनके बारे में देखते हैं। देखिए एक तो होती है हमारी यहाँ पर लेवल ट्यूब। जो लेवल ट्यूब है उसका काम क्या होता है, लेवलिंग करने का, या इसको बबल ट्यूब बोलते हैं। बताइए बबल ट्यूब में कौन सा लिक्विड फिल किया जाता है? ऑलरेडी पुरानी क्लासेस में हमने जाना है। एक ऐसा लिक्विड फिल करेंगे जिसका टेम्परेचर के साथ जो वेरिएशन है वो मिनिमम देखने को मिले, जैसे इथेनॉल हो गया, क्लोरोफॉर्म हो गया, अल्कोहल हो गया, ये सारे, है ना। तो ये सारे हमारे लेवल ट्यूब के एग्जाम्पल्स हो जाएंगे। यहाँ एक कंपास यूज़ होती है और इस कंपास का नाम है ट्रफ कंपास। यहाँ एक कंपास यूज़ होती है, इसका नाम है ट्रफ कंपास। और ऑलरेडी आपको कंपास सर्वे में क्या बताया है कि कंपास का यूज़ किस लिए किया जाता है मैम? डायरेक्शन बताने के लिए, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन रिप्रेजेंट करनी है, उसके लिए हमें कंपास चाहिए होती है। अब जब आप सामने किसी ऑब्जेक्ट को साइट करोगे, एट द सेम टाइम मैं बोल रही हूँ शीट के ऊपर आपको प्लॉट भी करना है, तो साइट और प्लॉट करने के लिए, साइटिंग के लिए यहाँ पर किसका यूज़ होता है, कोई बता सकता है इसका नाम क्या होगा?
साइटिंग के लिए किसका यूज़ होता है? एलिडेड का यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसके अलावा इंस्ट्रूमेंट की अगर आपको सेंटरिंग करनी है तो सेंटरिंग के लिए यूज़ होता है यहाँ पर प्लम्बिंग फॉक। सेंटरिंग के लिए यूज़ होता है प्लम्बिंग फॉक। तो ये सारे नाम एक साथ इसलिए लिख दिए क्योंकि आपको पूछा जाता है कि इसमें से कौन सी एक्सेसरी plane table survey के साथ यूज़ होती है, या फिर पूछ सकते हैं plane table survey के साथ यूज़ नहीं होती है। बिल्कुल हर्षित पंत, बिल्कुल बहुत अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हो आप, आप बाकी लोग भी, ठीक है। तो अब देखो plane table survey हमारा, plane table हमारा वो इंस्ट्रूमेंट है जिसमें हम लोग फील्ड वर्क और प्लॉटिंग दोनों साइमल्टेनियसली कर सकते हैं। दोनों साइमल्टेनियसली करेंगे तो अच्छी खासियत ये है कि हमें बाद में फिर से मैप और प्लान बनाने के लिए टाइम नहीं चाहिए होगा। जैसे ही ऑब्जेक्ट देखा एट द सेम टाइम हमने कागज़ पे उसको प्लॉट कर लिया है। लेकिन लिमिटेशन ये है कि अगर साइट पे किसी पॉइंट को प्लॉट करना भूल गए तो बाद में उसको हम लोग के किसी भी तरीके जो भी अपना लें उससे हम प्लॉट नहीं कर सकते, क्योंकि आप अपने आप सोचो फिर से आपको साइट पे जाना पड़ेगा, ये पूरा plane table सेट करना पड़ेगा और फिर सारी मेजरमेंट लेनी पड़ेगी, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। और ये plane table अपने आप में बहुत ही हैवी होता है और जब बारिशों का टाइम होगा, रेनी सीजन होगा, कोई बता भी रहा था अभी वेदर अगर ख़राब होगा तो आप ये सर्वे नहीं कर सकते हैं। डेंस फॉरेस्ट में अगर आपको कोई ऑब्जेक्ट क्लियरली नहीं दिखाई दे रहा तो आप plane table survey नहीं कर सकते। तो ये इसकी कुछ लिमिटेशंस हैं। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है, स्केल हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, scale is distance on map to the distance on ground. Plane table survey को कौन से स्केल, अगर हमें मैप बनाना है कितने से कितनी रेंज के बीच में जो हम स्केल सेलेक्ट करें जब हम plane table survey करते हैं, तो वन रेशियो टेन थाउजेंड से वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के बीच में आपका जितना भी, अगर ये आप क्या बोला है स्मॉल एंड मीडियम स्केल, तो स्मॉल और मीडियम स्केल के लिए हम लोग इसको ज़्यादा अच्छा मानते हैं। लेकिन इसमें ना देखो इतना ज़्यादा एक्यूरेट नहीं होता, आज के टाइम में ज़्यादा यूज़ किया नहीं जाता इसको, बहुत सारी चीज़ें आप उठा कर लेकर जानी पड़ती है, तो जहाँ पर भी एक्यूरेसी ज़्यादा रिक्वायर होती है इसको हम ज़्यादातर प्रेफर नहीं करते। हो सकता है आप लोगों ने कॉलेज में यूज़ किया हो, कॉलेज में आसानी से आपको ये इंस्ट्रूमेंट दे दिया जाता है कि ये लीजिए और सर्वे करके आइए, लेकिन टोटल स्टेशन नहीं दिया जाता है क्योंकि टोटल स्टेशन इतना कॉस्टली टोटल स्टेशन इतना कॉस्टली होता है कि अगर उसकी एक चीज़ भी ख़राब हो गई तो आप उसको पे नहीं कर पाओगे अगर टोटल स्टेशन में कोई भी खराबी आ गई। लिमिटेशंस क्या है इसमें? सबसे पहली बात तो अगर मैम हम कोई मेजरमेंट लेना भूल गए तो बाद में वो मेजरमेंट हम ले नहीं पाएंगे, फिर से साइड पे plane table को सेट करना पड़ेगा। वेट बहुत ज़्यादा होता है, डिफिकल्ट होता है हैंडल करना। अगर सीज़न जैसे बारिशों का टाइम है तब हम इसको नहीं ले जा सकते, या फिर डेंस फॉरेस्ट है और हैवी फॉरेस्ट है वहाँ पर हम plane table survey नहीं कर सकते। अब plane table के साथ साथ कौन कौन सी एक्सेसरीज हैं जो हम लोगों को रिक्वायर हैं। देखिए एक एक करके जहां स्टार लगा दिया मतलब वो आपका वन मार्क का क्वेश्चन है। सबसे पहले plane table हमारे डिफरेंट टाइप के होते हैं। एक वुड का बना होता है, नॉर्मल टेबल आपने देखे होंगे जिस पर आप पढ़ाई करते होंगे, आपका एक स्टडी टेबल होगा, तो वैसा ही plane table होगा। इसमें आपसे जनरली जो पूछा जाता है वो आपसे पूछा जाता है ड्राइंग बोर्ड का साइज। ज़्यादातर जॉनसन टेबल यूज़ किया जाता है। जो जॉनसन टेबल का साइज़ है ये इंपॉर्टेंट है, 45 इंटू सिक्सटी या 60 इंटू सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर, इस रेंज के बीच में वेरी करता है। तो ये साइज़, वेरी गुड सौरभ, सही बता रहे हो, 45 इंटू सिक्सटी और 60 इंटू सेवेंटी फाइव के बीच में वेरी करता है। ये आपका वन मार्क का क्वेश्चन है, तो साइज़ आपको यहाँ पर याद रखना है। दूसरी चीज़ क्या चाहिए? ट्राईपोड चाहिए। ट्राईपोड क्यों बोला? तीन लेग्स हैं। ट्राईपोड इसलिए बोला स्टैंड जिसपे तीन लेग्स हैं, इसके ऊपर आप किसको प्लेस करते हो? इसके ऊपर आप प्लेस करते हो मैम plane table को, ठीक है। और plane table के ऊपर किसको रखोगे? शीट को रखोगे, जिसमें आपको क्या करना होगा, जिस ऑब्जेक्ट को साइड कर रहे होंगे उसी को सामने प्लॉट करना होगा। अब ये बता दीजिए, ये जो पिक्चर है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है? आप लोगों को जब भी मैंने पढ़ाया है तो सारी इमेजेस दिखाकर बताया है कि कौन सी चीज़ कैसी दिखाई देती है, कि प्रैक्टिकली अगर साइट पर भी जाते हो, कोई आपसे पूछता भी है तो आप उसको भी बता पाओगे कि इसको कैसे यूज़ करते हैं। वेरी गुड। एलिडेड के भी दो टाइप होते हैं, ये कौन से वाला एलिडेड है? अगर एलिडेड आप आंसर कर रहे हैं, एलिडेड के दो टाइप हैं, ये कौन सा है? तो एलिडेड का काम क्या होता है मैम? यहाँ पर एक होगी हमारी आई वेन और एक होगी हमारी ऑब्जेक्ट when. तो सामने मान लीजिए ये एक रेंजिंग रोड आपने प्लेस कर दी, आपने क्या करना है, ये plane table बोर्ड था, plane table बोर्ड के ऊपर आपने प्लेस कर दिया एलिडेड। तो ये वाला एलिडेड है हमारा प्लेन एलिडेड, जिसको हिली एरियाज में प्रेफर नहीं किया जाता जनरली, ठीक है। तो क्या है अब मैम, plane table बोर्ड ऐसे था, आप यहाँ से देख रहे हो, सामने एक रेंजिंग रोड को साइड कर रहे हो, तो ये आई वेन जो आई के पास है और ऑब्जेक्ट when जो ऑब्जेक्ट के नियर है, इसके सेंटर से जाती हुई इसे क्या बोल दिया, ये आ गई हमारी लाइन ऑफ साइट, जिससे आप ऑब्जेक्ट को साइट कर रहे हो। तो मैम जैसे ही आपने plane table बोर्ड और सामने किसी ऑब्जेक्ट को साइट किया, आप चाहते हो ये लाइन आप शीट पर भी प्लॉट कर दो। तो प्लॉट करने के लिए मुझे क्या पता होना चाहिए, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस। अगर इन दोनों के बीच का डिस्टेंस 20 मीटर है तो शीट के ऊपर तो इतना प्लॉट नहीं कर सकते। तो मैंने मान लिया कि मेरा 1 मीटर 1 सेंटीमीटर के बराबर है, तो मैं यहाँ पर यहाँ 20 सेंटीमीटर की लाइन जो बनाऊंगी वो क्या बताएगी, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस। अब ये जो लाइन बनानी है उसके लिए हमें स्केल चाहिए होगा। तो स्केल जो होता है वो हमारा प्लेन एलिडेड में ही बना होता है। इसके इस एज पर यहाँ पर मार्किंग्स आपको दिखाई देंगी, जैसी आपको इस पिक्चर में दिखाई दे रही हैं। इस एज को जो थोड़ा सा, जैसे अगर मैम यहाँ पर देखें साइड से आ, अलग, जैसे मान लीजिए मैम ये प्लेन एलिडेड था, ये अलग से थोड़ा सा आपको ट्रायंगुलर सी शेप का अगर सामने से देखेंगे, है ना, इंक्लाइंड शेप का एज जो दिखेगा ना, जिस पे मार्किंग बनी होगी, उसको बोला जाता है फिडूशियल एज। क्या बोला जाता है इसको? फिडूशियल एज, जिसमें आपकी सेंटीमीटर्स में डिस्टेंस लिखा होगा। आप डिस्टेंस लिखा होगा तो जिस टाइम पर मैम साइट कर रहे हो एट द सेम टाइम आप चीज़ को यहाँ पर प्लॉट भी कर पाओगे। दो एलिडेड हैं, जो अभी पिक्चर शो करवाई वो प्लेन एलिडेड है। अगर मुझे हिली एरियाज में सर्वे करना है तो मैं टेलीस्कोपिक एलिडेड को ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। तो प्लेन एलिडेड में क्या बात आ गई, use for sighting the object, और साथ साथ में आप लाइन को भी ड्रॉ कर सकते हो। ग्रेजुएशन एक साइड पर बनी होती है और उस एज को जो बिवेल्ड एज होता है उसको फिडूशियल एज बोला जाता है। ये जनरली एग्जाम में पूछा जाता है कि फिडूशियल एज किस में बना होता है, तो क्या बोलोगे मैम? प्लेन एलिडेड में, या एलिडेड बोल सकते हैं, ठीक है। अगर मैं बोलूँ दूसरे तरह का जो एलिडेड है that is telescopic alidade. Telescopic alidade को हिली एरियाज में क्यों यूज़ किया? अब मैम plane table survey कर रहे हो, आपने plane table के ऊपर तो मान लो इसको प्लेस कर लिया, अब सामने जो कोई ऑब्जेक्ट था वो किसी लोअर एलिवेशन पर था, आपने इसको रखा है, थोड़ा सा वहाँ पर डाउनफॉल आ रहा है या हो सकता है राइज आ रहा हो, तो मुझे इस और इस इन दोनों पॉइंट्स के बीच में डिस्टेंस की वैल्यू को तो निकालना ही पड़ेगा ना। डिस्टेंस निकालूंगी तभी तो शीट पे प्लॉट करूंगी कि कितना डिस्टेंस है। तो इसलिए यहाँ पर एक टेलीस्कोप लगा है और आप लोगों ने कुछ टेक्योमेट्रिक इक्वेशन पढ़ी होंगी, ऑब्जेक्टिव में नहीं पूछा जाता, तो वो टेक्योमेट्रिक की इक्वेशन लगाकर भी हम इन दो के बीच में डिस्टेंस निकाल लेते हैं, और अगर डिस्टेंस निकाल लिया तो शीट पर उसको प्लॉट कर लेते हैं। यहाँ से एक नंबर का सवाल आता है कि इन हिली एरियाज कौन से एलिडेड को प्रेफर किया जाता है, तो वहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? टेलीस्कोपिक एलिडेड। इसमें क्या होगा? एक टेलीस्कोप होगा, एक लेवल ट्यूब होगी, graduated arc mounted on horizontal circle, अच्छा <clears throat> माउंटेड ऑन हॉरिजॉन्टल एक्सिस। अच्छा मुझे एक बात बताओ, अगर इसमें वर्टिकल सर्कल पीछे बना हुआ है तो आप कौन सा एंगल मेजर कर रहे होंगे यहाँ पर, हॉरिजॉन्टल एंगल या वर्टिकल एंगल? अगर वर्टिकल सर्कल दिख रहा है यहाँ पर पीछे, वर्टिकल सर्कल पे क्या होता है मैम, रीडिंग्स बनी होती हैं, रीडिंग्स बोल सकती हूँ या मैं बोल सकती हूँ ग्रेजुएशंस मार्क रहती हैं। तो जब भी आपको एंगल मेजर करना हो, कौन सा एंगल, वर्टिकल एंगल, तो आप यहाँ से वो साइट कर सकते हो, क्योंकि टेक्योमेट्रिक इक्वेशन के लिए वर्टिकल एंगल की ज़रूरत हम लोगों को होगी, ठीक है। चलिए अगली एक्सेसरी की बात करते हैं, ट्रफ कंपास। कंपास का काम क्या होता है? नॉर्थ और साउथ की डायरेक्शन दिखाना। अब मैंने आपको ना पूरा डिटेल में बताया था कि ट्रू मेरिडियन और मैग्नेटिक मेरिडियन क्या होता है, फिर भी बच्चा कोई डाउट में पूछ रहा है मुझे ग्रुप में कि मैग्नेटिक मेरिडियन ट्रू मेरिडियन से कैसे डिफरेंट है, पूरा डिटेल में मैंने यहाँ पर पढ़ाया है। तो आप पहले ना लेक्चर को ध्यान से सुना करिए, फिर आप डाउट पूछा करिए, तो यहाँ सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। अब देखो यहाँ अगर मैं बात करूं कि हमारी जो ट्रफ कंपास होती है, मैम ट्रफ कंपास किस तरीके की होती है? कुछ इस तरीके से, एक पॉइंटेड एंड इस तरफ होता है, पॉइंटेड एंड इस तरफ होता है। ट्रफ कंपास में भी कुछ ग्रेजुएशंस बनी होती हैं, यहाँ भी कुछ ग्रेजुएशंस बनी होती हैं। आप इस ट्रफ कंपास को plane table बोर्ड के ऊपर प्लेस करते हो। plane table बोर्ड के ऊपर जब प्लेस करोगे तो जब आपकी ट्रफ कंपास में रीडिंग ज़ीरो ज़ीरो डिग्री दिखाई दे रही है, मतलब ये कौन सी डायरेक्शन दिखा रहा है? मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ की। अब मुझे बताओगे ट्रफ कंपास का यूज़ क्या है यहाँ पर, क्यों हमें ज़रूरत पड़ी मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ को दिखाने की? बताइए ट्रफ कंपास की ज़रूरत क्यों पड़ी हमें मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ को दिखाने की? वो तो हम मैग्नेटिक बियरिंग की बात कर रहे थे जब हमारा कंपास सर्वे था, यहाँ क्या ज़रूरत है, कोई बता सकता है क्या? कोई बता सकता है? वेरी गुड प्रिंस कुमार, सही आंसर किया आपने। इसका काम होता है ओरिएंटेशन करना, और ओरिएंटेशन क्या होता है अभी जस्ट हम थोड़ी देर में उसको समझने वाले हैं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं स्पिरिट लेवल क्या होता है। स्पिरिट लेवल हमने ऑलरेडी पढ़ा है, लेवलिंग ट्यूब। तो अगर मैम आप plane table, ये plane table को ट्राइपॉड लेग्स के ऊपर प्लेस कर रहे हो, तो अब आपको चाहिए कि plane table बिल्कुल लेवल हो, हॉरिजॉन्टल हो। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर प्लेस करनी पड़ेगी अपनी लेवल ट्यूब, और लेवल ट्यूब को आप परपेंडिकुलर रखोगे। पहले आपने इस वाली, इस वाले एज से बिल्कुल पैरेलल रख लिया और बबल को सेंटर पे ले आए। फिर आपने इस डायरेक्शन में अपनी बबल ट्यूब को रखा और बबल को सेंटर पर ले आए। तो दोनों तरफ से बबल जो होना चाहिए वो कहाँ पर आना चाहिए मैम, वो सेंटर पे आना चाहिए। और अगर बबल सेंटर पे आ रहा है तो ये प्रॉपरली लेवल है, ठीक है। तो मेन कहानी यहाँ पर क्या होती है कि बबल को सेंटर पर लेकर आना। अगली चीज़ आती है प्लम्बिंग फॉक। प्लम्बिंग फॉक का काम क्या होता है, आपको ना इन सब का काम पता होना चाहिए, और चीज़ें नहीं पूछते हैं कि कौन सी चीज़ किस लिए यूज़ होती है। तो प्लम्बिंग फॉक का काम क्या है बताइए, सेंटरिंग करना। सेंटरिंग तो सीधा प्लम्बॉब से भी हो जा रही थी, तो प्लम्बिंग फॉक में एक्स्ट्रा क्या लगा हुआ है मैम? प्लम्बॉब का मतलब है एक धागा है और धागे के नीचे एक स्टील का एक कोन बना हुआ है, और ये हमें क्या बताता था कि हमारे इंस्ट्रूमेंट का सेंटर पॉइंट क्या है। अब बिल्कुल सही सही बता रहे हो प्रिंस कुमार, जैसे ही ग्राउंड का कोई पॉइंट ए था, मैं चाहती हूँ कि ग्राउंड के इस पॉइंट ए को अपनी शीट पर दिखा सकूं कि ये स्मॉल ए पॉइंट कहाँ आएगा। शीट पे दिखाने का मतलब ये हुआ कि मैं मैं एक इमेजिनरी लाइन साइड पर, इमेजिनरी लाइन साइड पर ऐसे ड्रॉ करती हुई दिखा सकूं, जिससे कि मुझे पता चल जाए कि ए पॉइंट अगर यहाँ पर है ना, ए पॉइंट अगर यहाँ पर है तो ये शीट पर कहाँ आएगा। तो ऑलरेडी जो पॉइंट ग्राउंड पर है उसको अगर हमें शीट पर लाना है तो भी प्लम्बिंग फॉक चाहिए होता है, या फिर कोई पॉइंट जिसको हमने शीट पर प्लॉट किया है उसको हमें ग्राउंड पर लेकर आना है तो भी हमें प्लम्बिंग फॉक की रिक्वायरमेंट होती है। ये दो काम प्लम्बिंग फॉक के बहुत ज़रूरी है plane table survey में, ठीक है। ये दोनों चीज़ें याद रखना है।
अब ये तो बहुत सारे एग्जाम्स के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कैसे हम लोग टेम्परेरी एडजस्टमेंट करते हैं। टेम्परेरी एडजस्टमेंट का मतलब क्या होता है? जब भी आप किसी इंस्ट्रूमेंट को साइड पे लेके जाते हो, ऐसा तो है नहीं कि आप सारी ऑब्जर्वेशंस एक ही जगह पर इंस्ट्रूमेंट को रख के कर लोगे। अगर आपको अपना इंस्ट्रूमेंट एक जगह से दूसरी जगह पर प्लेस करना पड़ रहा है डिफरेंट ऑब्जर्वेशंस लेने के लिए, तो जब आप अपने इंस्ट्रूमेंट को यहाँ से उठाकर एक नई जगह रखते हो, नई जगह से तीसरी नई जगह रखते हो, जितनी बार आप इंस्ट्रूमेंट को अलग-अलग जगह पर प्लेस करोगे, हर जगह पर आपको जो अलग-अलग एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी उसको क्या कहते हैं? Temporary adjustment. Temporary adjustment किस सीरीज में की जाती है? पेपर का क्वेश्चन। सबसे पहले तो आप क्या करोगे टेम्परेरी एडजस्टमेंट में मैम? सबसे पहले तो हम अपने ट्राइपॉड के ऊपर plane table को फिक्स करेंगे। ट्राइपॉड के ऊपर plane table को फिक्स करेंगे और ट्राइपॉड को कुछ इस तरीके से इन लेग्स को ऐसे एडजस्ट करेंगे, थोड़ा सा वो लेवल हो, आपकी हाइट के अकॉर्डिंग आ जाए कि आप इसके ऊपर लाइंस को ड्रॉ कर सको। दूसरे केस में क्या करेंगे, सेकंड मैम, सेकंड करेंगे, इसके ऊपर आपने प्लेस कर दिया, प्रॉपर होनी चाहिए लेवलिंग। और लेवलिंग करने के लिए आप किसका यूज़ करते हो? लेवल ट्यूब का। कैसे करोगे लेवलिंग? एक बार लेवल ट्यूब मैम ऐसे प्लेस करके बबल को सेंटर पे लाएंगे और दूसरी बार इसी बबल ट्यूब का परपेंडिकुलर आप बबल ट्यूब रखोगे और बबल को सेंटर पर लेकर आओगे। सेंटरिंग का मतलब क्या होता है? इंस्ट्रूमेंट का सेंटर पॉइंट ढूंढना। उसके लिए हम किसका यूज़ कर रहे हैं? उसके लिए हम प्लम्बिंग फॉक का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ आ जाती है ओरिएंटेशन। ये हमारी बाकी के इंस्ट्रूमेंट्स में हम नहीं करते हैं, plane table survey में ओरिएंटेशन से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। अब बाकी की सारी कहानी तो सिंपल थी, अब ओरिएंटेशन क्या होता है वो जानते हैं। एक बार मुझे बताओ ओरिएंटेशन करने के कौन-कौन से तरीके, एक बार मुझे ये बताएंगे ओरिएंटेशन करने के मेथड्स क्या-क्या हैं, कैसे कैसे हम लोग, अ, साइट पर ओरिएंटेशन कर सकते हैं with the help of plane table. बताइए कैसे कैसे हम plane table की हेल्प से ओरिएंटेशन कर सकते हैं। वेरी गुड, पहला आपने बताया है ट्रफ कंपास की हेल्प से और बैक साइटिंग, दो बेसिक मेथड है। वेरी गुड। तो एक तो है हमारा विद द हेल्प ऑफ, मतलब एक तो है कि हम बैक साइटिंग करके ओरिएंटेशन करें और दूसरा है with the help of trough compass. Trough compass. अब भाई ये करने की ज़रूरत क्या पड़ी, करने की ज़रूरत क्या पड़ी कि ओरिएंटेशन होता क्या है। जब भी आप अपने plane table में, मान लीजिए आपने plane table को किसी एक जगह पर मैम प्लेस किया है, यहाँ रखा है plane table, तो plane table पर मैम आपने यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करी थी ए और बी। तो अगर आपने ये लाइन ए और बी ड्रॉ करी है, इसका मतलब आपने एलिडेड लिया होगा, एलिडेड से आपने यहाँ से साइट किया होगा, बी पॉइंट आपको कहीं पर सामने दिख रहा होगा, तो ए से बी की तरफ जाती हुई आपने स्केल सेलेक्ट करके एक लाइन, लाइन की लेंथ यहाँ पर ड्रॉ कर ली होगी। अब जब आपने अपने इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन को चेंज करना है, जब आप अपने इंस्ट्रूमेंट को उठाकर बी पर प्लेस कर देते हो तो क्या होगा, अब आपने इंस्ट्रूमेंट को उठाया, अपने plane table को और बी पे रख दिया। अब क्या ज़रूरत है मैम, जब बी पर जाएंगे ना तो हमारी ये वाली जो ए बी लाइन है, जो यहाँ पर ए स्टेशन था, जब मैं यहाँ से वापस बी से ए की तरफ देखूं तो अभी भी वो सीधी लाइन इसके अलोंग ही आनी चाहिए। तो मैं क्या चाहती हूँ कि अभी भी जब मैं बी से ए की तरफ देखूं तो ये स्ट्रेट लाइन के अलोंग आए, ऐसा ना हो कि मैंने plane table को इस तरीके से प्लेस कर दिया है कि लाइन मेरी बी ए ऐसे जा रही है। तो इसलिए हम ओरिएंटेशन करते हैं कि एक्चुअल में जो ग्राउंड पर लाइंस हैं, हम शीट पे जो बना रहे हैं वो उसके पैरेलल ही होनी चाहिए भाई, अलग डायरेक्शन में ना जाए। तो वो करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका क्या है, बैक साइटिंग करके, मतलब आपने ए से बी पर ऑब्जेक्ट रखा और वहां से लाइन ड्रॉ कर दी बी ऑब्जेक्ट को साइट करते हुए। फिर मैम आप जब बी पर अपने plane table को रखोगे, पीटी मतलब मैंने plane table लिखा है, ठीक है, जब आप बी पर plane table रखोगे, बी पर फिर से आप एलिडेड को रखिए और वापस से पहले वाले स्टेशन को क्या करिए, बैक साइट करिए। और बैक साइड तब तक करिए जब तक जब आप बी से ए की तरफ एक रे बनाओ और वो एक सीधी लाइन ना आ जाए। तो बैक साइड करके आप अपने plane table को ऐसे अरेंज कर लो कि ये लाइन सीधी आ जाए। एक तरीका तो ये है ओरिएंटेशन बाय बैक साइटिंग का, और इसी को हम सबसे ज़्यादा प्रेफर करते हैं। अगर इन दोनों मेथड्स में पूछा जाए कि बैक साइटिंग जो है ये हमारा मोस्ट एक्यूरेट मेथड, कोई बता सकता है एक्यूरेट क्यों है, क्यों ट्रफ कंपास इतना एक्यूरेट नहीं है? बोलिए बोलिए, ट्रफ कंपास इतना एक्यूरेट क्यों नहीं है? अब मैं बोलूँ अगर मुझे काम जल्दबाजी में करना है, मुझे एक्यूरेसी पे जाना ही नहीं है, तो मैं यहाँ पर ट्रफ कंपास की यूज़ मतलब ट्रफ कंपास का यूज़ कर लूँगी। क्यों करूँगी? देखो ट्रफ कंपास में काम कितना आसान होता है। अगर मैंने ट्रफ कंपास की हेल्प से यही सेम काम करना है तो मैं क्या करूँगी, मैं यहाँ पर गई, मैंने अपने plane table को सेट किया, लेवल किया, सेंटरिंग की, उसके बाद यहाँ पर टॉप राइट कॉर्नर में अपनी ट्रफ कंपास को प्लेस कर दिया। जब मैंने ट्रफ कंपास को प्लेस किया तो मैंने जब plane table की पोजीशन मुझे कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही है, मैंने ये ऑब्जर्व किया कि भाई इस टाइम पे ट्रफ कंपास पे रीडिंग कितनी है, जीरो जीरो, मतलब अभी मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ की डायरेक्शन में है मेरा plane table. तो अब आपने जितनी भी ऑब्जर्वेशन ली मैम यहाँ पर ड्रॉ कर दी। अब जब भी आप नए स्टेशन पर जाएंगे, जब भी आप नए स्टेशन पर जाओगे तो आप क्या करोगे, बैक सेटिंग करने का कोई काम नहीं है, आप अपने plane table की सेटिंग करो, लेवलिंग करो, सेंटरिंग करो, उसके बाद रख दो यहाँ पे टॉप पे ट्रफ कंपास और अपने plane table को तब तक रोटेट कर दो जब तक ट्रफ कंपास में रीडिंग कितनी ना आ जाए मैम, जीरो जीरो रीडिंग ना मिल जाए। तो ऐसे करते करते हर स्टेशन पर मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ की डायरेक्शन को फिक्स कर देते हैं।
अगर वैसे करके ओरिएंटेशन कर रहे हैं टाइम कम लगेगा, लेकिन एरर आएगा। वेरी गुड विजय कुमार, सही कह रहे हो, सौरभ ने भी सही आंसर किया है, क्योंकि कंपास में प्रॉब्लम जो आएगी वो किस में आएगी, कंपास में प्रॉब्लम आएगी लोकल अट्रैक्शन में, और उस वजह से वो एरर दिखा सकता है, तो इतना ज़्यादा एक्यूरेट नहीं होता। पर जल्दी अगर काम करना है तो हम कंपास का यूज़ वहाँ पर कर सकते हैं। क्लियर हो गया? अब देखिए लेवलिंग तो मैंने आपको बता दिया, process of bringing the plane table in horizontal plane, इसके लिए हम क्या करेंगे मैम, दो लेवल ट्यूब एक दूसरे के परपेंडिकुलर रखेंगे और उन दोनों में बबल को सेंटर पे लेके आएंगे। सेंटरिंग का मतलब क्या हो गया, bringing the plotted point on the table exactly over the ground. मतलब मैम जो आपका शीट पर पॉइंट था उसको आपको अगर ग्राउंड पर लेकर आना है कि वो कहाँ होगा, तो प्लम्बिंग फॉग की हेल्प से आप ये कर सकते हो, या ग्राउंड वाले पॉइंट को शीट पे लाना है तो भी आप प्लम्बिंग फॉग का यूज़ कर सकते हो। ओरिएंटेशन के दो तरीके देखे, एक था ट्रफ कंपास और एक था बैक साइटिंग। जो हमारा ट्रफ कंपास है वो हमारा आ, उसमें एरर आने के चांस ज़्यादा है, बैक साइटिंग हमारा उसके कंपैरिजन में ज़्यादा सही रहता है। ठीक है, अच्छा ये दोनों मैंने आपको बता दिए इसलिए मैं आगे बढ़ रही हूँ। I hope यहाँ पे कोई डाउट नहीं होगा आपको, तो बैक साइटिंग भी समझा दिया। <clears throat> अब देखिए ये चार मेथड्स हैं plane table survey के। आप मुझे बताएंगे, क्वेश्चन सुनिए ज़रा, अगर मैं आपसे पूछूं कि मुझे plane table survey करना है, एक पॉइंट को लोकेट करना है जहां तक मैं पहुंच नहीं पा रही लेकिन उस पॉइंट को मैं देख पा रही हूँ, इसका मतलब हम डिस्टेंस नहीं ऑब्जर्व कर पा रहे उस ऑब्जेक्ट तक का, लेकिन उस ऑब्जेक्ट को मैं साइट कर पा रही हूँ, तो आप मुझे बताएंगे इनमें से मैं कौन सा मेथड वहां पर प्रेफर करूंगी। जिसने पढ़ा है वो आंसर कर सकता है, जिसने नहीं पढ़ा है जब मैं इन चारों मेथड्स को एक्सप्लेन करूंगी तो बातें ध्यान से सुनना जो बोलूंगी। सौरभ कह रहे हैं इंटरसेक्शन, और कोई आंसर करना चाहता है? Is resection method. नहीं नहीं, रीसेक्शन में हमें ओरिएंटेशन करना पड़ता है, लेकिन ओरिएंटेशन के बेसिक मेथड यही है, बैक साइटिंग और ट्रफ कंपास। ठीक है, बैक साइटिंग और ट्रफ कंपास री ओरिएंटेशन करने के दो मेथड्स ही हैं। रीसेक्शन में आपको जो आप बोल रहे हो उसमें ओरिएंटेशन करना ही पड़ेगा हम लोगों को, उसको अभी मैं थोड़ी देर में क्लियर करवाती हूँ। सही बता रहे हो, इंटरसेक्शन, तो सभी लोग सही बता रहे हैं। अब देखिए एक एक करके सारे मेथड्स के बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ रेडिएशन मेथड की। देखो रेडिएशन मेथड है सबसे आसान। रेडिएशन मेथड में मुझे करना क्या होता है, एक डायग्राम है तो दिखा देती हूँ यहीं से। रेडिएशन मेथड में क्या करना होता है, मान लो यहाँ पर हमने plane table survey रखा, plane table रखा।
मैम यहाँ कोई ऑब्जेक्ट ए था, यहाँ बी था, कोई ऑब्जेक्ट सी है, कोई डी है, ठीक है। जहाँ पर आपने plane table रखा है ना, वहाँ से आपको वो सारे पॉइंट्स क्लियरली दिखाई दे रहे हैं जिनको आप plane table पर प्लॉट करना चाहते हो, जिनको आप plane table पर प्लॉट करना चाहते हो, वो सारे पॉइंट्स अगर एक ही स्टेशन से विजिबल हो तो आप कौन सा सर्वे करते हो, कौन सा मेथड यूज करते हो, रेडिएशन मेथड। अब जब आप ये सारी ऑब्जर्वेशन करोगे तो आप इस केस में डिस्टेंस मेजर कर रहे होंगे। किसकी हेल्प से मेजर कर रहे होंगे, चेन और टेप से। तो जब आपको ऐसा बोला जाए कि डिफरेंट पॉइंट की पोजीशन को लोकेट करना है, आपको वो पॉइंट्स दिखाई भी दे रहे हैं और विजिबल भी हैं और एक्सेसिबल भी हैं, तो कौन सा मेथड यूज करेंगे, रेडिएशन मेथड यूज करेंगे, ठीक है। जैसे ये मैंने आपको पिक्चर दिखाई। लेकिन इंटरसेक्शन मेथड का प्रेफर करते हैं when distance between point and instrument station is either too large और can not measured accurately. Point के बीच में और जहां पर, मतलब अगर मान लीजिए मैम सामने कोई एक टावर है इस तरीके से और यहाँ मैं plane table को प्लेस करके इनके बीच में ऑब्जर्वेशन करना चाहती हूँ, यहाँ पर एक टावर है और यहाँ पर एक टावर है, लेकिन बात यह है कि मैं इनके बीच तक का डिस्टेंस जो है इन दोनों से, यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ मेज़र नहीं कर पा रही, पर मुझे दोनों क्लियरली दिखाई दे रहे हैं, वहाँ पर हम इंटरसेक्शन मेथड यूज़ करते हैं। कैसे इंटरसेक्शन होगा अब वो देख लेते हैं। तो इसमें हम बोलेंगे कि पॉइंट्स विजिबल तो हैं but these are not accessible. Accessible नहीं है भैया, वहाँ तक जाकर डिस्टेंस जो है वो मेज़र नहीं कर पा रहे हैं। तो अब इसमें क्या हुआ मैम, आपने दो ऐसे स्टेशन सेलेक्ट करने हैं। इस मेथड में आपको दो ऐसे स्टेशन की रिक्वायरमेंट होगी जहां आप plane table को रखो और जिन पॉइंट को आपको शीट पे प्लॉट करना है वो यहाँ से भी दिखाई दे और दूसरे स्टेशन से भी दिखाई दे। तो इस पिक्चर में सिर्फ एक छोटी सी चीज़ है, क्या है मैम, ये सी, डी और ई, ये तीन वो स्टेशन है, ये तीन वो स्टेशन है जो क्लियरली विजिबल तो हैं but these are not accessible. तो मैंने दो ऐसे स्टेशन सेलेक्ट कर लिए जहां से सी, डी और ई दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले मैम हमने एक स्टेशन पर plane table रखा और plane table रख के सी की तरफ देखते हुए एक रे बनाई, सी की डी की तरफ देखते हुए एक रे बनाई, इनकी लेंथ हमें पता नहीं है, जितनी शीट में जगह है आगे तक बना देनी है, और ई की तरफ देखते हुए एक रे बनाई। फिर अपने plane table को एक नई जगह पर, जो कि हमने अपनी मर्जी से बी स्टेशन सेलेक्ट किया हुआ है, वहां पर हमने plane table को रखा। अब मैम ए और बी के बीच का डिस्टेंस हमें पता होगा तो यहाँ भी लाइन बना सकते हैं। जब आप बी पर जाओगे तो आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, ओरिएंटेशन करनी पड़ेगी बाय बैक साइटिंग। यहाँ गए मैम, ये पिछली वाली रेस तो ऑलरेडी शीट पे बनी थी, अब नए वाली रेस को पिछली वाली रेस ने किन पॉइंट्स पे कट किया, तो नए वाली रेस को पुरानी रेस ने जिन पॉइंट्स पे कट किया होगा, ये वाले पॉइंट्स आपको क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सी, डी और ई। ठीक है, तो इससे हमने क्या किया, जिन पॉइंट्स को हम सिर्फ देख पा रहे हैं पर हम पहुंच नहीं पा रहे वहां तक, उन पॉइंट्स को प्लॉट कर दिया। तो इसके लिए ज़रूरत क्या थी, एक ऐसे स्टेशन की ज़रूरत थी जहां से ये तीनों क्लियरली दिखाई दें। कोई डाउट यहाँ तक तो पूछिए, कोई डाउट यहाँ तक? नेक्स्ट मेथड है ट्रेवर्सिंग। ट्रेवर्सिंग हम पहले भी पढ़ते आए हैं। ट्रेवर्स में क्या करना होता है, ट्रेवर्स में मैम हम दो ऑब्जर्वेशन लेते जाते हैं। इससे पहले जो हमने सीखा है, अगर कोई स्टेशन ए है, मान लो ए पर मैंने क्या किया, ए से मान लो मैं अभी कंपास ट्रेवर्सिंग की बात कर रही हूँ, अब आप लोग पढ़कर आ रहे हो, मैंने पहले रिवाइज कराया हुआ है। तो कंपास की हेल्प से मैम ए से बी के लिए आपने एंगल भी मेज़र कर लिया और आपने डिस्टेंस भी मेज़र कर लिया, तो एक एंगुलर मेजरमेंट हो गई, एक डिस्टेंस मेजरमेंट हो गई। फिर बी से सी की तरफ गए तो सी पर भी आपने कंपास को भी रखा है और चेन या टेप की हेल्प से आप डिस्टेंस मेज़र करते जा रहे हो। तो जिन जिन पॉइंट्स को मैम आपने प्लॉट करना है उन सारी जगह पर इंस्ट्रूमेंट को प्लेस करना है। यहाँ भी कंपास रखोगे, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, इन चारों जगह कंपास रखनी है। तो ट्रेवर्सिंग मेथड में हम क्या करते हैं, जो जो पॉइंट प्लॉट करना है शीट के ऊपर, उन सारे पॉइंट्स पर किसको प्लेस करते हैं, अपने plane table को। जैसे ये देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ plane table रखा, ये स्मॉल ए पॉइंट आपको दिखाई दे रहा है, कैपिटल ए मेरा ग्राउंड का पॉइंट है। ए से मैंने ई स्टेशन की तरफ देखते हुए एक रे बना दी, ए से मैंने बी स्टेशन की तरफ देखते हुए एक रे बना दी। अब मैं क्या करूंगी, बी स्टेशन पर plane table रखूंगी और अगले स्टेशन की तरफ देखते हुए रे बना दूंगी। अब मैं सी पर plane table रखूंगी, डी को देखते हुए एक रे बना दूंगी और डी से ई की तरफ। तो जहां इसमें आप मेन चीज याद रखना कि वो मेथड जिसमें जो भी पॉइंट प्लॉट करना है वहां पर हम plane table को प्लेस कर पाएं, तभी आप इस मेथड को यूज करोगे जिसको बोलते हैं ट्रेवर्सिंग मेथड। क्लियर है? ट्रेवर्सिंग मेथड आपको कब यूज करना है, कुछ थोड़ा बहुत आइडिया तो लग गया होगा, है ना। चलो अब जल्दी से, जैसे थोड़ा सा अभी हमने पढ़ा उससे रिलेटेड इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कर सकते हो कि orientation of plane table can be done. Plane table survey में हम ओरिएंटेशन कैसे कर सकते हैं? Will it cut perpendicular to those lines? किस लाइन को परपेंडिकुलर कट करेगा? और रिपीट क्या करना है रामनिवास, एक बार ये भी बताइए, रिपीट क्या करना है वो आगे पॉइंट भी मेंशन कर दीजिए। इसका आंसर क्या होगा? ओरिएंटेशन ऑफ plane table कैसे कर सकते हैं? कर रहे हो ना गलती। अब ओरिएंटेशन दोनों तरीके से कर सकते हैं, ट्रफ कंपास से भी कर सकते हैं और बैक साइटिंग से भी कर सकते हैं, दोनों ही मेथड से हम ओरिएंटेशन कर सकते हैं। ट्रेवर्सिंग को एक्सप्लेन करना है, मैं रिपीट समझा देती हूँ ट्रेवर्सिंग में क्या होगा। इसका आंसर ऑप्शन सी बनेगा, ठीक है। अच्छा, इस मेथड, इसका आंसर बताइए। Which one of the following is not a working operation of the plane table? इनमें से कौन सा plane table का वर्किंग ऑपरेशन नहीं है?
Working not working operation of plane table. देखो जरा आंसर सी करने वालों, मोहन ध्यान से नहीं देख रहे हो, अभी अभी तो सारे नाम बताए हैं। जब क्लास स्टार्ट हुई तो सबसे पहले ये सारे मेथड्स ही तो बताए आपको। तो आपको बताया था लेवलिंग करते हैं, सेंटरिंग करते हैं, ओरिएंटेशन करते हैं, ट्रांजिटिंग नहीं होता। अब जरा जो इंटेलिजेंट लोग हैं ये बताओ जरा कि ट्रांजिटिंग क्या होता है, कहाँ पढ़ा था आपने transiting? Answer is option D. Transiting कहाँ होगा वो बताओ। Answer is option D, transiting कहाँ होगा ये बताइए। अब देखिए इंटरसेक्शन में जो आपको लाइन का कट होना नहीं समझ आया वो क्या था, अब देखना मैं इसके नीचे बना रही हूँ सेम ऐसा डायग्राम। मैम ए से बी ऐसे था, एक आपने सी को जाते हुए एक रे बनाई, डी को देखते हुए एक रे बनाई और ई को देखते हुए एक रे बनाई। तो मैंने इसको ए से नाम दे दिया, सी, डी और ई। क्लियर है आयुष? ये रेज को भूल जाओ, ए से सी को देखते हुए, ए से डी को देखते हुए और ए से ई को देखते हुए एक रे बनाई। तो ये हमारे plane table में कुछ ऐसे बना हुआ था। अब इसी सेम शीट को, इसी सेम शीट को हम यहाँ ले आए। तो यहाँ जब लाए तो इसमें क्या बना हुआ था, ए से सी की तरफ देखते हुए एक रे, ए से डी की तरफ और ए से बी की तरफ देखते हुए रे, ये तीनों रे बनी हुई थी। आयुष बताना अभी क्लियर हुआ? अब क्या करना है मैम, बी पर रखना है एलिडेड, बी पर रखना है एलिडेड। अब बी से सेम काम करना है, क्या करना है, बी से देखा सी की तरफ, जब बी से देखा सी की तरफ, इस ब्लू वाली लाइन ने पिंक लाइन को जहां कट किया वो हमारा सी स्टेशन हो गया ग्राउंड पर। अब बी से देखा डी की तरफ, जहां पर इसने डी वाली लाइन को कट किया, पिछली लाइन को कट किया, ये हो गया कैपिटल डी पॉइंट जो ग्राउंड पे होगा। सिमिलरली बी से जब आपने ई स्टेशन को देखते हुए एक रे बनाई थी, इसने जहां कट किया वो हमारे ग्राउंड वाले पॉइंट्स हैं। ठीक है, वेरी गुड, सही बता रहे हो। मैंने कहा था अगर इंटेलिजेंट हो तो बताना, मैं देख रही हूँ सभी बताने लग गए, मान लिया आप इंटेलिजेंट हो। ट्रांजिटिंग का मतलब होता है, थियोडोलाइट में पढ़ा था, अगर हमारा टेलीस्कोप जो उसमें है थियोडोलाइट में, वो वर्टिकल प्लेन में 180 डिग्री पे रोटेट हो पाए तो वो हमारा ट्रांजिटिंग होता है। तो I hope ये समझ में आ गया होगा। और इसमें क्या करना होता है, अगर हमें ए पॉइंट को शीट पे प्लॉट करना है तो ए पर plane table रखना पड़ेगा, बी को शीट पे प्लॉट करना है तो बी पर plane table को प्लेस करना पड़ेगा। तो सारे पॉइंट्स एक्सेसिबल होने चाहिए, जितने भी पॉइंट्स हैं वो सारे एक्सेसिबल होने चाहिए। एक्सेसिबल हैं तभी आप plane table रख पाओगे। जहां आप plane table रख रहे हो उन्हीं पॉइंट्स को आप शीट पे प्लॉट कर सकते हो इन केस ऑफ ट्रेवर्सिंग। और मैम उन सारे पॉइंट्स को प्लॉट करते हो जाओगे, देखो लास्ट में आपको ये पूरा जो सर्कल है वो देखने को मिलेगा। अब यहाँ हो सकता है कि जहाँ एक जगह plane table रखा है, यहाँ से मैक्सिमम मुझे दो ही स्टेशंस दिखाई दे रहे हो। ए से मुझे ये वाला स्टेशन ना दिख रहा हो, यहाँ से ये नहीं दिख रहा हो, पर एक्सेसिबल सारे होने चाहिए। ठीक है, चलो अब मुझे लगता है ये डाउट जिसका था वो भी क्लियर हो गया होगा।
रीसेक्शन में देखो, मैं आपको पहले ही बता दूं, एक तो आप two point three point problem से जो डरते रहते हैं उस बात को ध्यान से सुनना। Two point three point problem से आपके ऑब्जेक्टिव एग्जाम में यही पूछा जाता है कि ये क्यों किए जाते हैं, है क्या ये two point three point problem. अगर आप S S C JE mains का एग्जाम लिखते हो तो वहाँ बहुत बार आया है कि थ्री पॉइंट प्रॉब्लम को एक्सप्लेन करो, कैसे सॉल्व करोगे, टू पॉइंट को एक्सप्लेन करो। तो ये मेंस के लिए टेंशन लेना, अगर आपको ये पूरा मेथड समझना है, लिखना वहाँ पड़ेगा। अभी जितना पढ़ा रही हूँ उतना ऐसे काम आपका किसी भी स्टेट एग्जाम में या S S C JE exam में आराम से चल जाएगा, ठीक है। देखिए, it is the process of locating the instrument station occupied by the plane table by drawing the ray, जिसको बोला resector, from the station whose points are already plotted on drawing sheet. अब क्या है मैम, ऐसी बात है कि मान लीजिए आप सर्वे करने गए थे, आपने किन्हीं दो पॉइंट्स को शीट पे प्लॉट कर लिया। एग्जाम्पल के लिए समझा रही हूँ रीसेक्शन होता क्या है। आपने क्या किया, ग्राउंड पर दो पॉइंट्स को जो आपने plane table को रखा था और plane table को रख के एक्चुअल में ए और बी कुछ यहाँ थे, आपने शीट पर इसको प्लॉट कर लिया था। लेकिन अब, अब बीच में बारिश लग गई, मैं अपना plane table उठा कर ले आई। अब मुझे क्या करना है मैम, यहाँ पर एक ऐसा पॉइंट की पोजीशन निकालनी है कि जहाँ पर मैं plane table को रखूं। अब देखिए ऑलरेडी प्लॉटेड पॉइंट है मेरे पास शीट पर, क्या ध्यान रखना है, शीट पर आपके पास ए और बी जो है that are already plotted, already plotted point है। मुझे इस प्लॉटेड पॉइंट की हेल्प से एक ऐसा पॉइंट ढूंढना है कि जो हमारा, जहां हम plane table को प्लेस करें। पॉइंट कहाँ ढूंढना है, शीट के ऊपर, कि कहाँ वो पॉइंट हो जहां अगर मैं plane table को रखूं तो मैम जहां अगर आपका ए और बी ग्राउंड पर ऐसे था तो शीट पर भी वो इसके बिल्कुल पैरेलल लाइन हो। पैरेलल लाइन का मतलब कि ये प्रॉपरली ओरिएंटेड हो। तो हम जनरली इस मेथड में करते क्या है, plane table की पोजीशन निकाल रहे हैं, किसकी हेल्प से, जो पॉइंट्स ऑलरेडी प्लॉटेड हैं उसकी हेल्प से। तो अब मुझे क्या करना है मैम, यहाँ पर ए स्टेशन है ना, कैपिटल ए, इसको साइड करा मैंने, कैपिटल ए को साइड करा और बैकवर्ड डायरेक्शन में एक रे बना दी। जो बैकवर्ड डायरेक्शन में रे बनाई ना, इसी रे को क्या बोला जाता है, इसी को रीसेक्टर बोला जाता है। अब बी, बी पर एलिडेड रखा, ठीक है, बी पहले से प्लॉट तो है, अपनी मर्जी से गए साइड पे, plane table रख दिया वहां पर। ए से कैपिटल ए को देखते हुए पीछे की तरफ एक लाइन बनानी है, इस बैकवर्ड डायरेक्शन में जो रे बनाई इसको बोला रीसेक्टर। अब बी से कैपिटल बी को देखते हुए एक रे बनाई, उसको बोला रीसेक्टर। जहां ये दोनों ने कट कर दिया, ये मुझे मिल गया पी पॉइंट। तो किसकी हेल्प से पी पॉइंट निकाला मैम, ए और बी जो ऑलरेडी प्लॉटेड पॉइंट से। क्लियर है? रीसेक्शन का मतलब समझ में आया कि नहीं आया, ये बताओ। आधे लोग बोलते हैं रीसेक्शन मैम समझ में नहीं आता क्या होता है। रीसेक्शन समझ में आया कि होता क्या है, बोलो।
जो ऑलरेडी प्लॉटेड पॉइंट है हमारे शीट के ऊपर पहले से बने हुए हैं, उनकी हेल्प से मुझे क्या करना है, उनकी हेल्प से मैं मुझे एक पॉइंट ऐसा निकालना है, एक पॉइंट ऐसा निकालना है कि अगर मैं यहाँ plane table को रखती हूँ तो ऑलरेडी जो प्लॉटेड पॉइंट है ग्राउंड वाले पॉइंट्स के बिल्कुल पैरेलल आ जाए। ठीक है, चलो अच्छा, अब क्या बोला इसने, if the table is not correctly oriented, अगर आपने plane table को प्रॉपरली वैसे नहीं रखा है जैसे ये होना चाहिए तो क्या होगा, we can not get the correct location of the station. और हो सकता है ये दोनों रेज यहाँ पर जब आप बैकवर्ड डायरेक्शन में बनाओ तो हमारी शीट पे मिले ही ना। ठीक है, अब रीसेक्शन में आती है आपको ये जो ध्यान रखना है, रीसेक्शन कैसे किया जाता है। तो resection after orientation by compass, एक तरीका क्या है रीसेक्शन करने का कि कंपास से आप प्रॉपरली ओरिएंटेशन कर लो। पर ये देखिए जहाँ कंपास आएगी ना, जहाँ भी कंपास आएगी वहाँ पर तो है एरर, जहाँ कंपास आएगी वहाँ पर है एरर। तो अगर मैम आप यहाँ पर साइट पे गए, आपने दो पॉइंट्स जो ऑलरेडी प्लॉटेड थे उनकी हेल्प से एक नया पॉइंट ढूंढना भी है, तो अगर आप कंपास यहाँ पर रखते हो, नॉर्थ साउथ की डायरेक्शन निकालते हो, बैकवर्ड डायरेक्शन में रेज लेकर आते हो, जहाँ ये पॉइंट मिलता है आप बोलते हो इंस्ट्रूमेंट स्टेशन मिल गया। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जहाँ कंपास है वहाँ लोकल अट्रैक्शन की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये रीसेक्शन मेथड एक है कि आप कंपास से ओरिएंटेशन करवा सकते हो। एक रीसेक्शन मेथड है कि आप कंपास की जगह बैक साइटिंग कर लो। ओरिएंटेशन कैसे कर लो, बैक साइटिंग करके, और आप जो ऑलरेडी प्लॉटेड पॉइंट है उससे आप एक नया पॉइंट की पोजीशन निकाल लो कि हमारा इंस्ट्रूमेंट कहाँ होगा। तीसरा आता है टू पॉइंट प्रॉब्लम और थ्री पॉइंट प्रॉब्लम। ये तो है भाई सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, आप लोग जानते भी हैं जो तैयारी कर रहे हैं। अब पेपर का एक सवाल यहाँ से क्या पूछा जाता है कि टू पॉइंट प्रॉब्लम और थ्री पॉइंट प्रॉब्लम जो होते हैं वो रीसेक्शन का मेथड है या ओरिएंटेशन का मेथड है या लेवलिंग का मेथड है या सेंटरिंग का। तो आप क्या बोलेंगे, रीसेक्शन। रीसेक्शन कैसे कर सकते हैं, तो इसके लिए दो पॉइंट टू पॉइंट प्रॉब्लम और थ्री पॉइंट प्रॉब्लम जो है ये सबसे ज़्यादा एक्यूरेट है इंस्ट्रूमेंट के स्टेशन को ढूंढने के लिए, और इसमें टाइम भी सबसे ज़्यादा लगता है। इनका मैं एक छोटा सा जनरल आइडिया आपको देना चाहूँगी। कई बार क्या होता है, टू पॉइंट प्रॉब्लम की ना डेफिनेशन लिखी होती है और पूछा होता है ये क्या डिफाइन कर रहा है। ऑब्जेक्टिव में इस चैप्टर से, इस टॉपिक से ऐसे ही सवाल आते हैं। कोई नहीं पूछेगा कि plane table को ओरिएंट कैसे किया, कहाँ plane table को रखा, किस डायरेक्शन में घुमाया, नहीं आता है। ये चीज़ें आती है जो बता रही हूँ। तो देखिए टू पॉइंट प्रॉब्लम का मतलब क्या है, two already plotted points. Two point problem का मतलब है टू ऑलरेडी प्लॉटेड पॉइंट्स हमारे पास हैं।
दो ऑलरेडी प्लॉटेड पॉइंट्स की हेल्प से हम लोगों को इंस्ट्रूमेंट स्टेशन की पोजीशन निकालनी है अपनी शीट के ऊपर, तो उसको बोल दिया 2 पॉइंट प्रॉब्लम। 3 पॉइंट का मतलब 3 पॉइंट्स ऑलरेडी शीट के ऊपर प्लॉटेड हैं जो हमें ग्राउंड पर या साइड पर दिखाई दे रहे हैं। तो उन 3 ऑलरेडी प्लॉटेड पॉइंट्स, मान लो ए, बी और सी, इनकी हेल्प से हमें क्या क्या निकालना है, हमारे plane table की एक्चुअल पोजीशन। तो अगर ये 2 पॉइंट्स ऑलरेडी प्लॉटेड थे किसी शीट के ऊपर, मुझे क्या निकालना है, मैं plane table को कहाँ पर प्लेस करूं कि प्रॉपरली ओरिएंट हो ये इन दोनों पॉइंट्स के विद रिस्पेक्ट टू। अब ये ए बी सी का मतलब क्या हुआ जो मैंने यहाँ बनाया, देखो देखो ज़रा। अब इसमें इसमें मुझे पता है कि आप लोगों को डाउट इसलिए रहता है क्योंकि आपने plane table survey कॉलेज में हो सकता है ना किया हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वो सर्वे परफॉर्म करना भी नहीं है यहाँ। पेपर को निकालने के लिए जो बातें पता होनी चाहिए वो मैं बता रही हूँ कि 3 पॉइंट प्रॉब्लम में 3 ऑलरेडी पॉइंट्स प्लॉटेड प्लॉटेड होते पहले से। तो ये कैप स्मॉल बी का मतलब है कोई कैपिटल बी हमारा ग्राउंड पे पॉइंट था, ये हमारा कैपिटल ए कोई ग्राउंड पर पॉइंट था, सी हमारा ग्राउंड पर पॉइंट था। हमने पहले इनको कभी प्लॉट किया था, इनकी हेल्प से मुझे क्या निकालना है, कोई ऐसा पॉइंट पी शीट के ऊपर जहां पर हम plane table रखें और ये सारी लाइंस वैसे ही आए, पैरेलल आ जाएं जैसी हमारी शीट पर है। ए बी और ए बी इसके पैरेलल हो, ए सी और ए सी इसके पैरेलल हो। देखिए तो क्या लिखा है, location of position on on the plan, plan मतलब शीट पे बनाना है, of the station occupy by the plane table by the means of two well defined point. अगर हमारे पास दो वेल डिफाइंड पॉइंट है जिनकी पोजीशन ऑलरेडी हमने पहले निकाल रखी है। और नेक्स्ट मेथड आता है सेम डेफिनेशन के साथ 3 पॉइंट प्रॉब्लम। 3 पॉइंट प्रॉब्लम में क्या कर रहे हैं, locating the position of instrument station, किसकी हेल्प से, with the help of 3 well defined point whose position have been already plotted. तो 3 पॉइंट जिनकी पोजीशन पहले से प्लॉट है, एक अननोन स्टेशन जहां पर होना चाहिए उसकी पोजीशन निकाल रहे हैं। ठीक है, कहाँ plane table की पोजीशन होनी चाहिए वो निकाल रहे हैं, किससे, जो ऑलरेडी शीट पर बने हुए हैं पहले से पॉइंट, उनकी हेल्प से। 3 पॉइंट प्रॉब्लम को सॉल्व करने के मेथड्स के नाम बता दीजिए जल्दी से। 3 पॉइंट प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कैसे हम कर सकते हैं, मतलब मैम अगर आपको 3 पॉइंट की पोजीशन पता है, इनकी हेल्प से आप निकालना चाहते हो plane table पर एक ऐसे पॉइंट की पोजीशन जो प्रॉपरली ओरिएंटेड हो, तो कौन कौन से मेथड्स यूज होते हैं, जो आपको नाम पता है वो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। लेमैन मेथड, ग्राफिकल मेथड, निहाल और कैप्टन के अलावा ब्रिजेश, ग्राफिकल मेथड, लेमैन, अरे और रह गया एक, तीन मेथड है, लेमैन और ग्राफिकल तो बता दिया, तीसरा भी है एक, तीसरा भी एक मेथड है, पांच मेथड है, नाम बता दीजिए जल्दी से जो जो पता है आपको। देखिए देखिए तो सबसे पहले आता है हमारा मैकेनिकल मेथड। मैकेनिकल मेथड को कई बार हम ट्रेसिंग पेपर मेथड भी बोलते हैं। जब आप कॉलेज में three point problem method solve करते हो तो मैक्सिमम टाइम हो सकता है आपने इससे सॉल्व किया हो। एक होता है हमारे पास ग्राफिकल मेथड। ग्राफिकल मेथड को आ, हम बेसल मेथड भी को कहते हैं, और ये स्लाइड आपकी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तीसरा आता है हमारा लेमैन मेथड। लेमैन में हम बहुत ज़्यादा हिट एंड ट्रायल लगाते हैं, अलग अलग जगह पर plane table को रोटेट करते हैं। तो लेमैन मेथड हमारा ट्रायल एंड एरर मेथड है, या इसको ट्रायंगल ऑफ एरर मेथड भी बोलते हैं। क्योंकि इस केस में क्या होता है मैम, जब हम तीन ऑलरेडी प्लॉटेड पॉइंट्स जो हमारे पास थे, जो तीन ऑलरेडी प्लॉटेड पॉइंट्स हमारे पास थे, इन तीनों को रेफरेंस मानकर, इन तीनों को रेफरेंस मानकर अगर हम बैकवर्ड डायरेक्शन में रेज बना रहे हैं, जिनको हमने क्या बोला है, रीसेक्टर। अब रीसेक्टर जब ड्रॉ करें तो तीनों एक जगह पे ना मिलके एक ट्रायंगल बन गया। होना क्या चाहिए था, तीनों रेज एक पॉइंट पे मिलती, पर एरर है इसलिए वो एक पॉइंट पे नहीं मिली, तो यहाँ पर क्या बन गया, एक ट्रायंगल बन गया, और इसको बोलते हैं ट्रायंगल ऑफ एरर। तो अब ट्रायंगल ऑफ एरर को हमें करना होता है सॉल्व, और सॉल्व करने के लिए हम लगाते हैं डिफरेंट लेमैन्स रूल। तो ये ट्रायंगल ऑफ एरर मेथड हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि इस केस में क्या होगा, ट्रायंगल बन जाएगा, और हम इस ट्रायंगल को क्या कोशिश करेंगे, हम इसको कन्वर्ट कर सकें एक सिंगल पॉइंट में। क्लियर है यहाँ तक सभी को जो बातें समझाई? तो आप यहाँ पर इतनी चीज़ें थोड़ी अच्छे से पढ़कर जाना, और ये आपका ssc je में भी पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा। जब आप थ्री पॉइंट प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे होते हो, the accuracy with which plane table station can be located through three point problem. Three point problem की जो एक्यूरेसी होगी उसको हम लोग बोल देते हैं उसका फिक्स। ठीक है, फिक्स का मतलब है कि एक्यूरेसी क्या है जब plane table को आप थ्री पॉइंट प्रॉब्लम से सॉल्व कर रहे हो। अब फिक्स जब हमारा गुड होता है, मतलब degree of accuracy of solution, मतलब मैम थ्री पॉइंट प्रॉब्लम का जो आपने सॉल्यूशन किया उसकी अगर एक्यूरेसी हमारी ज़्यादा है या ज़्यादा अच्छी है, इफ एक्यूरेसी इज हाई, तो फिक्स को बोला जाता है स्ट्रॉन्ग। ठीक है, अगर जो आपने थ्री पॉइंट प्रॉब्लम की सॉल्यूशन को जब आपने किया उसकी एक्यूरेसी ज़्यादा है तो उसको बोलते हैं फिक्स हमारा स्ट्रॉन्ग है, अदरवाइज क्या बोलते हैं, फिक्स इज पुअर। अब ये ना एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक्यूरेसी जिससे आप plane table को की पोजीशन को फिक्स करोगे थ्री पॉइंट प्रॉब्लम से जो आपने सॉल्व किया होगा तो उसे क्या बोला जाता है, तो आंसर क्या करोगे कि उसे फिक्स बोला जाता है। ठीक है, हाँ, fix is also called accuracy. और इसको कितना डिग्री ऑफ एक्यूरेसी से सॉल्व कर रहे हैं, that is strength of fix. ठीक है, अब देखो plane table survey करते टाइम आपको कौन-कौन से एरर्स जो हैं वो देखने को मिल सकते हैं। एरर हो सकते हैं अगर हमारा plane table जो बोर्ड है वो परफेक्टली हमारा प्लेन नहीं है, हमारा जब, जब हम साइट कर रहे थे एलिडेड की हेल्प से तो हमारा आई वेन और ऑब्जेक्ट वेन जो है वो एक दूसरे के पैरेलल या सामने परपेंडिकुलर नहीं आ रहा है। ठीक है, मैग्नेटिक कंपास की वजह से एरर है कि वो हमारी प्रॉपर नहीं है। ठीक है, if the fiducial edge is not straight, तो जो लाइंस हम लोग फिडुशियल एज में जो स्केल बना हुआ था उससे बना रहे थे तो मैम वो लाइंस भी हमारी स्ट्रेट नहीं है। If plumbing fork and the plumbing bob is defective, तो उस वजह से क्या होगा, जो पॉइंट ग्राउंड पर है उसको हम शीट पे नहीं ला पा रहे, जो शीट पर है हम उसको ग्राउंड पर इजीली नहीं ले जा पा रहे। थ्री पॉइंट प्रॉब्लम नहीं, ऐसा नहीं है, थ्री पॉइंट प्रॉब्लम की ज़्यादा एक्यूरेट है। Two point problem, three point problem, बस दोनों एक अलग तरीके की प्रॉब्लम्स हैं, दोनों को सॉल्व करने के अलग तरीके हैं। ऐसा नहीं बोल सकते कि थ्री पॉइंट हमारा एक्यूरेट है, बस थ्री पॉइंट को सॉल्व करने के हमारे चार, तीन चार मेथड्स हैं, तीन मेथड्स मैंने आपको यहाँ पर बताए। तो अगर इतने मेथड्स आपने बनाए हैं तो इसीलिए इन मेथड से जब आप सॉल्व करते हो ना, इसमें भी जब आप ले मैन मेथड लगाते हो, क्योंकि उसमें रूल्स बहुत सारे डिफाइन किए, तो वो एक्यूरेसी से निकल के आता है पॉइंट। टू पॉइंट प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए रूल्स नहीं है हमारे पास, उसके लिए हमारे पास दो ऐसे स्टेशन होने चाहिए जहाँ से हमें वो पॉइंट दिखाई दे जिन दो पॉइंट्स को ऑलरेडी हमने प्लॉट किया है, उसके बाद ओरिएंटेशन करनी पड़ती है। तो इसलिए हम थ्री पॉइंट को ना एक्यूरेट बोलते हैं, क्योंकि हम इसको मैथमेटिकली भी सॉल्व कर रहे हैं, ग्राफिकली भी सॉल्व कर रहे हैं और हिट एंड ट्रायल से भी सॉल्व कर रहे हैं, कि इसकी हेल्प से हम ज़्यादा सही से पॉइंट निकाल सकते हैं। ठीक है, अच्छा, तो ये हो गया plane table का एक क्विक रिवीजन करवाया मैंने आपको। एक बार जल जरा मुझे कुछ क्वेश्चंस के आंसर बता दीजिए, एक बार मुझे कुछ क्वेश्चंस के आंसर बता दीजिए। In plane table surveying the intersection method is used. Intersection method use हम कब करते हैं, कौन सा ऑप्शन यहाँ सबसे करेक्ट होना चाहिए? ऑप्टिकल प्लूमेट ना वो हमारा थियोडोलाइट में होता, होता है, सचिन civil engineering जो आपने पूछा है। ऑप्टिकल प्लूमेट हमारा थियोडोलाइट में होता है, उस, उसकी हेल्प से भी हम सेंटरिंग करते हैं। जब विंडी कंडीशन होती है या बहुत हवा चल रही होती है तो हमारा प्लम बॉब उस केस में सेंटरिंग नहीं कर पाता, तो वहाँ पर वो चीज़ करते हैं। कलाम बैच अब कब? अरे अब DDA JE का अलग बैच चल रहा है ना, कलाम बैच तो सबसे पहले स्टार्ट हुआ था। Answer is option A, yes, locating the inaccessible point. जो पॉइंट हमारे इनएक्सेसिबल है ये करेक्ट आंसर होगा। और यहाँ लिखा है पॉइंट आर एक्सेसिबल, तो एक्सेसिबल तो होते नहीं है, एक्सेसिबल तो होते नहीं है, इनएक्सेसिबल पॉइंट है, लेकिन साथ में क्या होने चाहिए, विजिबल होने चाहिए।
ऐसे सवाल आते हैं स्टेट एग्जाम में, आप इनको कर पाओगे अगर आपने थोड़ा अच्छे से देख लिया है, रिवाइज कर लिया है अच्छे से, है ना। अच्छा चलिए, अब मैं आपको थोड़ा बहुत ना कर्व्स वाले चैप्टर का आइडिया देने वाली हूँ, फिर हम आज की क्लास जो है वो छोटी रहेगी हमारी, बाकी के मिसलेनियस हम कल कवर करेंगे, ठीक है। अब मैं आपके साथ अगला जो चैप्टर डिस्कस करने वाली हूँ वो हमारा चैप्टर है कर्व्स। एक बार मुझे बताइए कितनी तरह के कर्व्स के बारे में आपने पढ़ा है। जो नेक्स्ट चैप्टर है that is curves, इसके कुछ बेसिक कंपोनेंट्स के बारे में हमने पढ़ना है। आपको कितनी तरह के कर्व्स के बारे में पता है वो बताइए मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में। जनरली हाईवे इंजीनियरिंग में भी पढ़ते होंगे, है ना, बिल्कुल पीडीएफ मिल जाएगा आपको, पीडब्ल्यू ऐप पे भी मिल जाएगा। बोलिए, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, ठीक है, simple, reverse, compound curve, summit curve, valley curve. अब पहली बात तो जो लोग समिट कर्व और वैली कर्व बता रहे हैं वो किस कैटेगरी में आते हैं आपके? वो आते हैं आपके वर्टिकल कर्व की कैटेगरी में, वर्टिकल कर्व की कैटेगरी में। इसका मतलब लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में जब स्लोप वेरी कर रहा हो, स्लोप वेरी कर रहा हो किस डायरेक्शन में? लॉन्गिट्यूडनल। लॉन्गिट्यूडनल का मतलब क्या हुआ? मान लीजिए अगर हम हाईवे का एग्जांपल लें तो गाड़ी जिस डायरेक्शन में चल रही है उस डायरेक्शन में जो स्लोप का वेरिएशन हो रहा हो। तो वर्टिकल कर्व होते हैं हमारे दो तरह के, वैली कर्व और दूसरा आता है समिट कर्व, जिनको हम हाईवे इंजीनियरिंग में पढ़ते हैं। इसके अलावा, इसके अलावा हम पढ़ते हैं हॉरिजॉन्टल कर्व। हॉरिजॉन्टल कर्व में कौन कौन से टाइप आते हैं? एक तो आता है हमारा मैम सिंपल सर्कुलर कर्व, जिसके कंपोनेंट्स के बारे में हमने पढ़ना है। तो सिंपल सर्कुलर कर्व का मतलब क्या है? अगर आप एक सर्कल बनाते हो, मान लो ये एक सर्कल है, मैंने इस सर्कल का ये सेंटर मान लिया, तो इस सर्कल का मैंने इतना सा पोर्शन कट किया और इस इतने से पोर्शन को निकाला और ये कर्व बन गया ना ए और बी के बीच में। तो ए और बी के बीच में मैम जो कर्व बना, क्या अगर सर्कल है तो रेडियस सेम होगी ना, यहाँ से यहाँ तक का जो रेडियस होगा वही रेडियस होगा। तो एक सिंपल सर्कुलर कर्व आते हैं जिनका रेडियस जो होता है वो कहाँ पर हो, क्या होता है, सेम होता है, हमेशा कांस्टेंट रहता है। दूसरी तरह के कर्व कौन से आते हैं? Compound curve. कंपाउंड कर्व क्या होते हैं? इसमें दो अलग रेडियस वाले कर्व आपको देखने को मिलते हैं। एक की रेडियस मान लो मैंने कम बना दी, एक की रेडियस मैंने ज़्यादा दिखा दी, तो एक रेडियस आर वन हो गई, एक सर्कुलर कर्व की रेडियस are to हो गई। तो कॉम्बिनेशन ऑफ जिसमें दो अलग अलग रेडियस हो उसको हमने क्या बोल दिया, कंपाउंड कर्व। तीसरा जो आता है हाईवे में आपको देखने को मिलेगा वो है रिवर्स कर्व। रिवर्स कर्व कैसे होगा? अब प्लान में अगर मैं आपको दिखाऊं कुछ इस तरीके से, एक कर्व ऐसा है मैम जिसका सेंटर इस तरफ है, दूसरे कर्व का सेंटर इस तरफ है। हो सकता है दोनों कर्व्स का रेडियस सेम हो और ये भी हो सकता है कि दोनों कर्व का रेडियस जो है वो हमारा अलग-अलग हो, ठीक है।
सेम भी हो सकता है, अलग भी हो सकता है। तो ये हमारे कर्व्स हैं। लेकिन अब कर्व को डेजिग्नेट कैसे किया जाता है, ये तो बात आ गई, इसकी डेफिनेशन देख सकते हैं। कर्व को डेजिग्नेट करने के कौन कौन से तरीके हैं? रिवर्स कर्व सही लगता है, बनाने में सही लगता है वो, है ना Nihal. <laughs> Simple circular curve, it consist of arc of circle tangential to two straight line, एक सीधी लाइन, दूसरी सीधी लाइन और ये आ गया कर्व। तो tangential to two straight line, ये बन गया हमारा सिंपल सर्कुलर कर्व। इसके बारे में ही कुछ कंपोनेंट्स हमें पढ़ने होते हैं एग्जाम के लिए। कंपाउंड कर्व में क्या है? Two circular arc of different radii, दो सर्कुलर आर्क बनाई थी ना अलग अलग रेडियस की, वो कंपाउंड कर्व है। रिवर्स कर्व में क्या होगा? Two circular arc same radius की भी हो सकती है, अलग की भी हो सकती है, with their centre of curvature on opposite side of common tangent. ठीक है, ये कहानी क्लियर है। अच्छा, अब आपने बोला दो डेफिनेशन होती है, एक आर्क डेफिनेशन, एक कॉर्ड डेफिनेशन। अब आर्क डेफिनेशन और कॉर्ड डेफिनेशन क्या है? आर्क डेफिनेशन और कॉर्ड डेफिनेशन कर्व की सिंपल है। देखिए, अब बात आती है, अगर मैं आपको बोलती हूँ जाइए हाईवे रोड पर जाइए, कर्व डिजाइन करके आइए, और मैंने उसके साथ कुछ मेंशन ही नहीं किया, तो आप बोलेंगे मैम कर्व बनाना तो है, पर आप साथ में बता तो जी, कुछ तो बताइए कि कर्व क्या उसका, जैसे आप बोलेंगे ए, ए और बी के बीच में डिस्टेंस मेजर करो, तो पता तो है कि डिस्टेंस मेजर करना है। कर्व को कैसे सेट करेंगे, कर्व का नामकरण कैसे करेंगे, तो उसको डेजिग्नेट कैसे करना है। एक तो मैं बोलूँगी रेडियस, मान लो मैंने आपको बोला कि जाओ 300 मीटर रेडियस का कर्व सेट आउट करके आओ, तो आप बोलेंगे मैम आसान है, ऐसे रेडियस दे दीजिए, हम कर सकते हैं। लेकिन दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका क्या है जब हम कर्व को डेजिग्नेट करते हैं, दूसरा तरीका है इसको डेजिग्नेट करना as a degree of curve. ठीक है, डिग्री ऑफ कर्व। तो डिग्री ऑफ कर्व का मतलब क्या होता है, रेडियस सबको पता था। दूसरा तरीका है डिग्री। डिग्री का मतलब है कि एक, अगर मैं यहाँ पर एक आर्क बनाती हूँ, मान लो ए और बी, या मैं कॉर्ड बनाती हूँ ए और बी, क्योंकि इनकी लेंथ बहुत ज़्यादा नहीं होगी तो कॉर्ड और आर्क में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा। तो ये आर्क सेंटर पे कितना एंगल बना रही है, ये आर्क या फिर ये कॉर्ड। अब इसकी लेंथ को मैंने डिफाइन कर दिया कि मैं डेफिनेशन को या तो सिर्फ 20 मीटर के लिए बोलूँगी या 30 मीटर स्टैंडर्ड के लिए बोलूँगी। क्यों? जनरली हम चेन और टेप जो यूज़ करते हैं वो 20 या 30 मीटर की यूज़ करते हैं। बिल्कुल सही बताया सौरभ कुमार, फॉर्मूला भी लिख दिया आपने, क्या बात है। मेरे को लगता है पढ़ने के साथ साथ टाइपिंग स्पीड भी बढ़ रही है आपकी, है ना, ये भी अच्छा एडिशन हो रहा है ज़िंदगी में। तो 20 मीटर और 30 मीटर, तो आप क्या बोलोगे मैम 20 मीटर की आर्क कर्व के सेंटर पे कितना एंगल बनाएगी, that is degree of curve. और थीटा क्या होता है, arc upon radius, length of arc और आर इज द रेडियस, तो alpha is equals to L by R. Similarly 30 metre की कॉर्ड सेंटर पे कितना एंगल बनाएगी, that is degree of curve.
तो डिग्री ऑफ कर्व के लिए मैं क्या कह सकती हूँ, डिग्री ऑफ कर्व 30 मीटर की आर्क डेफिनेशन के अकॉर्डिंग फॉर्मूला आया कहाँ से है? मैं मान लो डी इज द डिग्री, आपने बोला 30 बाय आर कर लो, यहाँ से जो आंसर आ रहा है वो रेडियन में आ रहा है। रेडियन से मुझे किसमें कन्वर्ट करना है, डिग्री में कन्वर्ट करना है। किससे मल्टीप्लाई कर दूंगी, 30 by R multiply by 180 upon pi, इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। जब इसको सॉल्व करते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली 1718 पॉइंट समथिंग कुछ आता है, तो मैं इसको 1719 अपॉन आर ले लेती हूँ। It is very very important for your state exams. State exams के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये फॉर्मूला। सीधा पूछा जाता है as per the 30 metre arc definition degree और रेडियस में क्या रिलेशन है, तो ये रिलेशन है। अब 20 मीटर के लिए, 20 मीटर के लिए क्या होगा मैम, सेम फॉर्मूला है, d is equals to आप 20 बाय आर लिख सकते हो, लेकिन ये जो आंसर है ये रेडियन में मिल रहा है, तो d is equals to 20 by r multiply 180 upon pi. अगर आपको ये आंसर किस में चाहिए, डिग्री में चाहिए, इसको सॉल्व कर लेंगे तो 1146 अपॉन आर आ जाएगा। तो आपने सीधा यहाँ आर की वैल्यू पुट करनी है, आपके पास डी आ जाएगा, ठीक है। 1720 तब लोगे अगर आपको एक राउंड फिगर में आंसर चाहिए तो चल सकता है। एग्जैक्ट वैल्यू जब आप यहाँ से सॉल्व करोगे तो ये 1719 अपॉन आर आती है, आप अपने आप सॉल्व करके भी चेक कर सकते हो। तो डेजिग्नेशन मैंने आपको बता दी। अब कंपोनेंट्स का नाम ध्यान से सुनते जाइए और मुझे आंसर करते जाना, ठीक है। डायग्राम बनाने देना, उसके बाद आंसर करना। तो फिर आपको जो मैं यहाँ पर फॉर्मूलाज की लिस्ट दूंगी कर्व्स वाले चैप्टर में, हम सारे हॉरिजॉन्टल कर्व्स ही पढ़ रहे हैं अभी, आप उन फॉर्मूलाज को याद करना है, बस आपका काम है, ठीक है। यहाँ से अगर पेपर से पहले जाओगे, इन फॉर्मूलाज जो मैं आपको अभी बताने वाली हूँ उनको अगर एक बार रिवाइज कर लेते हो तो बन जाएगा काम। मान लो कुछ इस तरीके से है, आना इसके ऊपर चाहिए था ये सेंट्रल वाली वैल्यू, तो इसको हम बना देते हैं रफली। मान लो ये ऐसे आ रहा है और मान लो ये टेंजेंट लाइन कुछ इस तरीके से आ रही है, ठीक है। अब जो जो आपसे कंपोनेंट पूछती जाऊंगी साथ साथ मुझे आंसर करते जाना। ये कर्व है और कर्व की रेडियस मैंने यहाँ पर शो कर दी, ओ पॉइंट से लेकर ये रेडियस मैंने कर्व की यहाँ तक रिप्रेजेंट कर दी, ठीक है। अब एक एक करके आंसर करते जाना मुझे। हाँ 206265, चलिए ठीक है, एक एक करके आंसर करते जाना, ये भी बना देते हैं। अब मुझे बताइए, मैंने कर्व को स्टार्ट किया, इसको नाम दे दिया ए, यहाँ पर नाम दे दिया बी। ये वाला पॉइंट क्या होगा? जहाँ पर टेंजेंट और कर्व मिल रहे हैं, जहाँ से कर्व स्टार्ट हो रहा है उस पॉइंट को क्या बोला जाता है? जहाँ से कर्व स्टार्ट हो रहा है उस पॉइंट को क्या बोला जाता है? टेंजेंट और कर्व मिल रहे हैं जहाँ पर, बताइए। वेरी गुड, इसे बोला जाता है पॉइंट ऑफ कर्वेचर। जहाँ पर कर्व एंड हो रहा है और जहाँ पर टेंजेंट से वो कट कर रहा है उसे क्या बोलते हैं? जैसे ये पॉइंट ऑफ कर्वेचर है, ये पॉइंट ऑफ टेंजेंसी होता है, ठीक है। अच्छा, अब दोनों टेंजेंट इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं उसको बोलते हैं point of intersection. V is the point of intersection, जहां पर दो टेंजेंट्स इंटरसेक्ट करते हुए मिल रहे हैं। पॉइंट ऑफ कर्वेचर और पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसे क्या कहते हैं? पॉइंट ऑफ कर्वेचर से पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन के बीच का जो ये लेंथ है उसे क्या बोला जाता है? इस लेंथ को क्या बोला जाता है? इन दोनों के बीच की जो लेंथ होती है इसे बोलते हैं टेंजेंट लेंथ, ठीक है। ये होती है हमारी टेंजेंट लेंथ। अब पॉइंट ऑफ कर्वेचर से पहले जो हमारा टेंजेंट लेंथ आ रही है, क्योंकि मैम कर्व स्टार्ट होने से पहले आ रही है, तो आप इस टेंजेंट को बोल देते हो बैक टेंजेंट। जहां पर हमारा कर्व एंड हो रहा है उसके बाद जो टेंजेंट लेंथ मिल रही है इसको हम क्या बोलते हैं? फॉरवर्ड टेंजेंट, फॉरवर्ड टेंजेंट, ठीक है। अब पॉइंट ऑफ कर्वेचर से पॉइंट ऑफ टेंजेंसी के बीच में ये जो आपको सीधी स्ट्रेट लाइन दिख रही है उसे क्या कहते हैं? पॉइंट ऑफ कर्वेचर से पॉइंट ऑफ टेंजेंसी के बीच में जो हमें स्ट्रेट लाइन यहाँ पर नजर आ रही है उसे क्या कहते हैं? हाँ, बैक टेंजेंट फॉरवर्ड टेंजेंट से ही बताया आपने। तो सिमिलरली ये वाली चीज़ भी हमारी टेंजेंट लेंथ हो जाएगी, ये वाली चीज़ भी हमारी टेंजेंट लेंथ हो जाएगी। ये होता है लेंथ ऑफ लॉन्ग कॉर्ड। ये क्या होती है? ये लेंथ ऑफ लॉन्ग कॉर्ड है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। अगर कोई पूछता है कर्व की लेंथ क्या होती है तो आप बोलेंगे मैम यहाँ पर पॉइंट ऑफ कर्वेचर से आप कर्व के अलोंग होते होते जाओ तो इसको बोलते हैं हमारी कर्व लेंथ या लेंथ ऑफ कर्व या कर्व लेंथ इसको बोल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब बताना ज़रा, अगर एक बैकवर्ड टेंजेंट सीधा जा रहा था और उसको जहाँ पे फॉरवर्ड टेंजेंट मिल रहा है, यहाँ एक एंगल बन रहा है, ये जो एंगल बन रहा है इस एंगल को क्या कहते हैं? ये जो बैकवर्ड टेंजेंट है और जो फॉरवर्ड टेंजेंट आगे जा रहा है, जितने एंगल पे डिफ्लेक्ट हो रहा है इस एंगल को क्या कहते हैं? कंप्लीट कोर्स मिलेगा पीडब्ल्यू ऐप पर, ठीक है, पीडब्ल्यू ऐप पे मिलेगा, डिटेल में सर्वे पढ़ा दिया मैंने तीन तीन बैचेस में, तो वहाँ मिलेगा डिटेल में, अभी तो रिवीजन चल रही है। तो ये होता है डिफ्लेक्शन एंगल, जो इंटरसेक्शन बोल रहे हैं वो ध्यान से देखना, ये जितना डिफ्लेक्शन एंगल बाहर है उतना ही डिफ्लेक्शन एंगल सेंटर पे बनेगा, ठीक है। और ये जो अंदर जो एंगल बन रहा है ना, ये वाला, ये जो दोनों बैक टेंजेंट और फॉरवर्ड टेंजेंट के बीच में, इस एंगल को बोलते हैं इंटरसेक्शन एंगल, ठीक है। इसको यहाँ नहीं लिखते हैं, इस एंगल को बोलते हैं इंटरसेक्शन एंगल। ये वाला एंगल है इंटरसेक्शन एंगल, ठीक है। अच्छा, अब, अब देखना, ध्यान से देखना जो मैं पूछूँगी। ये वाला डिस्टेंस बता दो मुझे, ये वाला डिस्टेंस बता दो। इसको मैंने एक्स नाम दे दिया, इसको वाई दे दिया। एक्स और वाई के बीच का जो डिस्टेंस है उसे क्या कहते हैं? बहुत अच्छे से रिस्पॉन्स कर रहे हो आप लोग। एक्स और वाई के बीच में बैच स्टार्ट हो गया है, बिल्कुल अशोका डी स्टार्ट हो गया है आज से ही। आज से ही उसमें आईवी इंजीनियरिंग की क्लासेस भी शुरू हो गई हैं मॉर्निंग में। वेरी गुड सौरभ। इसे हम कहते हैं मिड ऑर्डिनेट। और मिड ऑर्डिनेट किसके बीच का डिस्टेंस है मैम? अगर हम पॉइंट जहाँ पर दोनों कर्व्स इंटरसेक्ट कर रहे हैं वहाँ से कर्व के सेंटर को ज्वाइन करते हुए एक लाइन बनाए तो कर्व का सेंटर और लॉन्ग कॉर्ड के सेंटर के बीच की जो लेंथ आ रही है उसको बोलते हैं लेंथ ऑफ मिड ऑर्डिनेट। और वहीं हम पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से जहाँ पर कर्व के सेंटर पर ये लाइन आपको सीधी लाइन आती हुई मिल रही है, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है इसको बोला जाता है एक्सटर्नल डिस्टेंस और एपेक्स डिस्टेंस। अब बताओ, जिसने मुझसे बैच में पढ़ा है, आप पहली बार पढ़ रहे थे, बोल रहे थे इतना सब कैसे याद रहेगा। अब आप लोग ही हो जो मुझसे भी पहले बता दे रहे हो इनका आंसर। मैंने कहा था जितना रिवाइज करोगे उतना याद रहेगा। ये होता है एपेक्स डिस्टेंस, ठीक है। चलो तो अब देखिए, हाँ एपेक्स डिस्टेंस से तो सुरेश याद आना चाहिए सबको। तो लेंथ ऑफ कर्व का फॉर्मूला मैं अभी डेरिवेशन करके नहीं बता रही। तो लेंथ ऑफ कर्व क्या होता है हमारा formula is pi r del upon 180 degree. ये डेल जो है ना इस फॉर्मूला में, ये है डिफ्लेक्शन एंगल। डेल को, डेल किसे डिनोट किया? डिफ्लेक्शन एंगल को, ठीक है। तो pi r angle upon 180 degree. Tangent length क्या होती है? R tan del by two. Tangent length है तो टेन थीटा ही लगाना है। Length of long chord to, अब मैं इसमें डेरिवेशन नहीं बता रही क्योंकि जस्ट ये रिवीजन है। अ, अभी कोई नए बैच का मैं आपको कोई प्रॉमिस नहीं कर सकती, अभी ऑलरेडी बहुत सारे बैचेस चल रहे हैं, पर जब कोई वैकेंसी आती है तो तभी उसके बारे में मैं आपको बता पाऊँगी, ठीक है। अच्छा, mid ordinate r one minus cos del by two, और इसी को वर्साइन ऑफ कर्व भी बोला जाता है। जो मिड ऑर्डिनेट है इसी को वर्साइन ऑफ कर्व भी बोला जाता है। External distance r secant del by two minus one, और चेनेज। चेनेज का मतलब क्या होता है मैम? चेनेज का मतलब होता है जहाँ से आपका कर्व स्टार्ट हो रहा था, जहाँ से आपका कर्व स्टार्ट हो रहा था वहाँ से अगर मैं उसको पॉइंट को ए बोलूँ, ये पॉइंट ऑफ कर्वेचर है, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है। तो अगर दिया होता है chainage of point of intersection तो इसका मतलब होता है ए से लेकर वी तक का डिस्टेंस। तो चेनेज अगर हमें गिवन हो चेनेज एट वी हमें गिवन हो, मतलब वो कहाँ से डिस्टेंस है, ए से लेकर वी के बीच में। तो मान लो ये वाला डिस्टेंस आपको एक हज़ार दिया हुआ है, आपको पूछा है what is the chainage at point of curvature, तो कैसे निकालोगे मैम? इसका मतलब ए से पी सी का डिस्टेंस निकालना है, तो ये डिस्टेंस कैसे निकाल सकती हूँ, जितना भी चेनेज मेरा एट वी होगा उसमें ये डिस्टेंस माइनस कर दो। इसी को हमने क्या कहा था, टेंजेंट लेंथ। तो chainage at point of intersection में अगर टेंजेंट लेंथ को माइनस कर देती हूँ तो चेनेज मिल जाती है एट पॉइंट ऑफ कर्वेचर। ठीक है, अगर मुझे चाहिए chainage at point of tangency, जो कि ये था, मतलब ए पॉइंट से पॉइंट ऑफ टेंजेंसी तक का डिस्टेंस कर्व की लेंथ के अलोंग, तो वो कैसे निकाल लूंगी, chainage at point of tangency is equals to जितना भी पॉइंट ऑफ कर्वेचर पे चेनेज निकाला था प्लस मैम ये वाली जो लेंथ है ना, जिसको हम कर्व लेंथ बोल सकते हैं, तो आप ये कर्व लेंथ वहाँ पर ऐड कर दो। अगर आप कर्व लेंथ यहाँ पर ऐड कर दोगे तो ये आपको पॉइंट ऑफ टेंजेंसी पे भी चेनेज मिल जाएगा। ठीक है, चेनेज मैंने आपको बता दी कैसे निकालनी है। चेनेज से मतलब बहुत ही कम चांस है कि कोई क्वेश्चन आए, लेकिन आपको इससे पहले जो ये बेसिक फॉर्मूलाज बताए ना, length of curve, tangent length, long chord, mid ordinate, ये थोड़े से याद रखने हैं। पेपर से जाने से पहले इन सारे फॉर्मूलाज को एक एक बार ज़रूर देख लेना है। ठीक है, तो आज की क्लास में हम इतना ही कवर करेंगे। ऑलरेडी सुबह से क्लास चल रही है, इसलिए आज का क्लास थोड़ी सी छोटी थी हमारी, पर कल की क्लास में हम लोग अपना कॉन्टूर्स वाला चैप्टर रिवाइज करेंगे, एरिया एंड वॉल्यूम के कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज देखेंगे और फोटोग्रामेट्री का थोड़ा बहुत आइडिया दे दूंगी जहाँ से ज़्यादातर सवाल आते हैं, और लॉज ऑफ वेट आपको एक बार रिवाइज करवा दूंगी। इससे क्या होगा कि आपका कंप्लीट सर्वे एक बढ़िया तरीके से रिवाइज हो गया है, और अगर कोई भी पहली बार थ्योरी पढ़ रहा है उसको भी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। आप लोग भी अगर क्वेश्चंस अपने एंड से लगाओगे तो बहुत क्वेश्चंस बन जाएंगे। बस ये है कि ये कोर्स डिटेल में नहीं था, ऑब्वियस सी बात है, एक, इतने बड़े सब्जेक्ट को फाइव डेज़ में तो हम सिर्फ रिवाइज़ कर सकते हैं, लेकिन आ, कल मैंने आपको वो चीज़ें पढ़ानी है। देखो जो आपको अभी मिसलेनियस टॉपिक्स बताए, फिर अगर वो पढ़ा दिए तो हमारा कंप्लीट सर्वे का थ्योरेटिकल रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, अरे थियोडोलाइट के लिए मैंने रिवाइज तो करवाया था, पर अभी कोई डिटेल क्लास यहाँ पर नहीं चल रही है, क्योंकि अभी ये DDA JE का क्रैश कोर्स चल रहा है। इसके बाद हम ssc je के लिए भी कुछ ऐसा प्लान करेंगे तो वहाँ डिस्कस कर सकते हैं। एक बार आप थियोडोलाइट का जो मैंने कोर्स पढ़ाया है, तीसरा सेशन था I think, इससे पहले थियोडोलाइट था, आ, तो आप थियोडोलाइट वो लेक्चर एक बार जाकर देखिए, आधी चीज़ें तो आपको वहाँ से भी क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, ओके, हाँ बिल्कुल, हाईवे हाईवे भी मैं ही पढ़ाने वाली हूँ।
ठीक है, चलिए, तो अगर आप लोग मुझे टेलीग्राम पर फॉलो करना चाहते हो तो टेलीग्राम सिमरन का, सिमरन मैम पी डब्ल्यू आप सर्च कर सकते हो, सिमरन मैम पी डब्ल्यू आप सर्च कर सकते हो, तो वहाँ पर मेरा टेलीग्राम ग्रुप है। अगर आपको कोई भी डिस्कशन करनी है, कोई डाउट्स हैं, आंसर मिल जाएगा, रिप्लाई मिल जाएगा, थोड़ा लेट हो सकता है पर आप सबको आपके डाउट्स का रिप्लाई मैं दे दूंगी, ठीक है। तो ये मेरा ग्रुप है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। कोई नया पेड बैच आता है या कुछ भी ऐसी चीज़ है यहाँ डिस्कस कर लीजिएगा। कोई एग्ज़ाम आ रहा है, कोई क्वेश्चंस में डाउट आ रहे हैं तो यहाँ पर भेज दीजिएगा। मैं या और इस बैच में सभी एस्पिरेंट्स हैं जो किसी ना किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो वो आपका आंसर सॉल्व करने में ज़रूर हेल्प करते हैं, ठीक है। चलिए, तो आज के सेशन को मैं यहीं पर ही एंड करती हूँ और कल भी हम सेम टाइम पर मिलेंगे 11:30 AM। सभी ने पूरे टाइम पर आना है और हम कंप्लीट सर्वे पूरा अच्छे से अपना रिवाइज हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो आज के सेशन को एंड करती हूँ और अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिए। All the very best everyone, bye bye.